Hello everyone, welcome to Foresight Education Academy. This is Deepshikha. Today we are going to read chapter number two of Political Science book, Diversity and Discrimination. तो ये आपकी क्लास सिक्स्थ की Political Science का चैप्टर नंबर टू है जिसे हम आज पढ़ने वाले हैं। डाइवर्सिटी और डिस्क्रिमिनेशन, आज हम इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में भी डाइवर्सिटी के बारे में पढ़ा था, तो आज हम इसमें डाइवर्सिटी के बारे में थोड़ा और अच्छे से समझेंगे। In the previous chapter you have discussed the meaning of diversity. हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में डाइवर्सिटी की मीनिंग को समझा था, उसे जाना था कि डाइवर्सिटी आखिर क्या है। Sometimes people who are different from others are teased, laughed at or not included in a certain activity or group. कभी कभी कुछ लोग हमसे दिखने में अलग होते हैं तो उनको उनके ऊपर हंसा जाता है, उन्हें टीज़ किया जाता है, उन्हें कुछ सर्टेन एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं किया करने दिया जाता है। We feel hurt, angry, helpless or sad when friends or others treat us in such ways. अगर हमारे फ्रेंड्स या कोई और हमारे साथ इस तरीके का व्यवहार करे, हमें इस तरीके से ट्रीट करे, यानी हम पर हंसे या हम हमारा मजाक उड़ाए, तो हमें भी कितना गुस्सा आता है, हम कितना हर्ट फील करते हैं, हेल्पलेस फील करते हैं उस टाइम पर। इसी तरीके से जो लोग कुछ अलग तरीके से दिखते हैं या अलग बैकग्राउंड से आते हैं या अलग कल्चर से आते हैं, उनके साथ जब इस तरीके का व्यवहार किया जाता है, उन्हें अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है, तो उन्हें भी काफ़ी बुरा लगता होगा। Have you ever wonder why this happen? तो कभी आपने इस बारे में सोचा कि ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं, इस तरीके का ट्रीटमेंट क्यों किया जाता है लोगों के साथ, क्यों उन्हें अलग से ट्रीट किया जाता है और वो भी बहुत ही नेगेटिविटी के साथ उनके साथ ये व्यवहार किया जाता है। तो ये ये जो क्वेश्चन है इसी का आंसर हमें इस चैप्टर में मिलेगा। In this chapter we will try and explore how such experiences are related to the society we live in. तो इस चैप्टर में हम ये एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि ये जो सारे एक्सपीरियंसेस हैं वो हमारी सोसाइटी से कैसे रिलेट करते हैं, जिस सोसाइटी में हम रहते हैं उससे कैसे रिलेट करते हैं। We will look at how they are connected to the inequalities that exist around us. और हम ये भी जानेंगे कि ये सब जो हमारी सोसाइटी में होता है या जितने भी अलग तरीके के व्यवहार हम अलग तरीके से दिखने वाले लोगों के साथ या अलग कल्चर से आने वाले लोगों के साथ करते हैं, तो ये किस तरह कनेक्टेड है Inequality से जो कि हमारे आसपास एग्जिस्ट करती है।
Difference and prejudice यानी असमानताएं और पूर्वाग्रह। तो ये Prejudice क्या है और ये डिफरेंसेस क्या हैं, इसे हम इस चैप्टर में पहले समझते हैं। There are many things that make us what we are, how we live, the language we speak, what we eat, where, the games we play and the things we celebrate. यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें वो बनाती हैं जो कि हम हैं, जैसे कि हम कैसे रहते हैं, हम क्या लैंग्वेज बोलते हैं, कैसे बोलते हैं, हम क्या खाते हैं, कैसे कपड़े पहनते हैं, किस तरीके के गेम्स हम खेलते हैं और कैसे हम कुछ चीज़ों को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलकर हमें वो बनाती हैं जो कि हम हैं। यानी कि हर एक कल्चर की अपनी डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट उनके सेलिब्रेशंस होते हैं, फेस्टिवल्स होते हैं। तो वो जिस तरीके से उन चीज़ों को करते हैं, उनको करने की वजह से ही वो अपनी एक पहचान बनाते हैं उस रूप में जैसे कि वो हैं। इसे आगे और समझते हैं कुछ और अच्छी तरीके से। All of these are influenced both by the geography and history of the place where we live. तो ये सारी चीज़ें जो कि हम अलग अलग तरीके से करते हैं, हमारा खाना अलग होता है, हमारा कपड़े पहनना अलग होता है, हम अलग तरीके के फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, तो ये इन्फ्लुएंस करती हैं। इन सारी चीज़ों को इन्फ्लुएंस कौन करता है? ज्योग्राफी, जहाँ पर हम रह रहे हैं, और उस प्लेस की हिस्ट्री, क्योंकि हम जहाँ पर रह रहे हैं उसकी ज्योग्राफी किसी और प्लेस की ज्योग्राफी से बिल्कुल अलग हो सकती है। हमारी हिस्ट्री किसी और कंट्री की हिस्ट्री से या किसी और रिलीजन की हिस्ट्री से बिल्कुल अलग हो सकती है। तो ये जो दो चीज़ें हैं, ज्योग्राफी और हिस्ट्री, ये सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती हैं, यानी कि ये दो बातें इन्फ्लुएंस करती हैं हमारे उस तरीके से होने में जो कि हम हैं एक्चुअली। जैसे कि कोई यहाँ पर हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, तो हर कल्चर, हर रिलीजन का अपना एक हिस्ट्री रही है और जहाँ जहाँ ये कल्चर डेवलप्ड हुए हैं वहाँ की अपनी एक ज्योग्राफी भी रही है। जैसे कि अगर हम साउथ इंडिया का ही पार्ट ले लें तो वहाँ के ज्योग्राफिकल कंडीशंस अलग है हमारे नॉर्थ इंडियन पार्ट से। तो नॉर्थ इंडिया में जिस तरीके से लोग रहते हैं, जो खाते पीते हैं, जिस तरीके के उनकी ड्रेस सेंस होती है, वो बिल्कुल डिफरेंट है कहाँ से, साउथ इंडिया से। तो ये जितनी भी ज्योग्राफिकल टर्म्स हो गई किसी की, ज्योग्राफिकल कंडीशंस हो गई और हिस्ट्री जो हो गई एक प्लेस की, वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालती है वहाँ के लोगों को वैसा बनाने में जैसे कि वो हैं।
You will get an idea of how diverse India is if you look even briefly at the following statement. तो यहाँ पर हमें एक आइडिया मिलेगा इंडिया को देखने का उस तरीके से जैसे कि इंडिया है। इंडिया एक बहुत ही डाइवर्स कंट्री है और जो यहाँ पर आगे स्टेटमेंट दी गई हैं उससे हमें पता चलेगा कि कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है इंडिया में। There are eight major religions in the world. World में एट मेजर रिलीजन्स हैं जिनको प्रैक्टिस किया जाता है। Every single one of them is practised in India. और हर एक सिंगल मेजर रिलीजन जो है वर्ल्ड का, टोटल एट मेजर रिलीजन्स हैं और हर एक रिलीजन इंडिया में भी प्रैक्टिस किया जाता है, यानी कि टोटल एट मेजर रिलीजन्स जो हैं वो वर्ल्ड के साथ साथ इंडिया में भी प्रैक्टिस किए जाते हैं। We have more than sixteen hundred languages that are people's mother tongues and there are more than a hundred dance forms. India में सोलह सौ लैंग्वेजेस हैं जो कि लोग बोलते हैं और as a mother tongue count करते हैं हम उनकी, यानी कि सोलह सौ लैंग्वेजेस इंडिया में बोली जाती हैं इंडिया के सिटीजन्स के द्वारा। एंड यहाँ पर इंडिया में more than a hundred dance forms हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो यहाँ हमें पता चलता है कि ये जो स्टेटमेंट्स हमें दी गई हैं जिसकी वजह से हम जान सकते हैं कि कितनी डाइवर्सिटी है इंडिया में, हमारा जो कंट्री है वो कितना डाइवर्स है। Yet this diversity is not always celebrated. ये जो डाइवर्सिटी है हमारे यहाँ ये फिर भी हम सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं या नहीं करते हैं। This is because we feel safe and secure with people who look, talk, dress and think like us. इस डाइवर्सिटी को हम सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं, इसके पीछे रीज़न ये है कि जो लोग हमसे अलग दिखते हैं हम उनके साथ सेफ़ या सिक्योर फील नहीं करते, जबकि जो लोग हमारे जैसे दिखते हैं या हमारे जैसे बोलते हैं, हमारे जैसा जिनका ड्रेस सेंस होता है, उनके साथ हम ज़्यादा सेफ़ और सिक्योर फील करते हैं, फैमिलियर फील करते हैं। Sometimes when we meet people who are very different from us, we may find them strange and unfamiliar. तो कभी कभी जब हम कुछ अलग रिलीजन के लोगों से मिलते हैं या अलग कल्चर के लोगों से मिलते हैं या अलग रीज़न के लोगों से मिलते हैं तो हमें वो बहुत स्ट्रेंज लगते हैं और हम उनके साथ थोड़े अनफेमिलियर होते हैं। At times we may not understand और know the reason why they are different from us. और हमें ये पता नहीं होता है कई बार कि वो हमसे स्ट्रेंज क्यों हैं, हम हमसे अलग क्यों हैं, हमसे डिफरेंट क्यों हैं। People also form certain attitudes and opinions others who are not like them. तो कुछ लोग क्या होते हैं, कुछ दूसरे लोगों के बारे में कुछ सर्टेन टाइप के एटीट्यूड्स रखते हैं और ओपिनियंस रखते हैं। अगर वो उन्हें पसंद नहीं करते हैं तो उनके बारे में अपने कुछ एटीट्यूड बना लेते हैं, ओपिनियंस बना लेते हैं उन्हें जज करने के लिए कि ये ऐसे हैं या ये वैसे हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर हम नॉर्थ इंडिया में रहते हैं तो हम नॉर्थ इंडियन लोगों के साथ ज़्यादा फेमिलियर फील करते हैं, और अगर हम साउथ इंडिया में चले जाएं या साउथ इंडिया का कोई सिटीज़न इंडिया में जो है, इंडिया का ही सिटीज़न है वो, लेकिन ये साउथ इंडिया से अगर आता है नॉर्थ इंडिया में या नॉर्थ इंडिया का कोई सिटीज़न साउथ इंडिया में जाता है तो वो थोड़ा अनफेमिलियर फील करेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ दोनों की ही लैंग्वेज में डिफरेंस होगा, कल्चर में डिफरेंस होगा। तो इस तरीके से हम जो डाइवर्सिटी है उसको एंजॉय नहीं कर पाते हैं, ना ही उसको सेलिब्रेट कर पाते हैं, उसको हम थोड़ा अलग तरीके से देखते हैं, यानी कि हमारे जो ओपिनियंस हैं वो थोड़े नेगेटिव बन जाते हैं कुछ पर्टिकुलर लोगों को लेके, कुछ पर्टिकुलर रिलीजन को लेके या कुछ पर्टिकुलर सेक्ट्स को लेकर। तो यहाँ पर यही बताने की कोशिश की गई है कि जो लोग हमारे जैसे दिखते हैं हम उनके साथ ज़्यादा फैमिलियर हैं, जो हमारे जैसे नहीं दिखते हैं, हमारे जैसे बात नहीं करते, उनके साथ हम ज़्यादा फैमिलियर नहीं हो पाते हैं और अपने एक ओपिनियंस, यानी कि हमारे ओपिनियंस भी बन जाते हैं दूसरों को जज करने के लिए, और एक सर्टेन एटीट्यूड भी हम डेवलप कर लेते हैं जिन्हें कि हम पसंद नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारे जैसे नहीं हैं। यहाँ पर हमें कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, उससे पहले हम यहाँ पर ये पढ़ते हैं कि Prejudice के बारे में क्या कहा गया है। तो Prejudice क्या है सबसे पहले ये जानते हैं। Prejudice में होता क्या है कि हम लोग दूसरों को नेगेटिवली जज करना स्टार्ट कर देते हैं। याद रखिएगा, नेगेटिवली जज करना स्टार्ट कर देते हैं और उन्हें अप, अपने आप से कम समझते हैं कि हम सुपीरियर हैं, दूसरे इन्फीरियर हैं, तो इसे Prejudice कहते हैं। अब Prejudice को लेकर यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं। स्टेटमेंट्स किसके बारे में है? रूरल पीपल के बारे में और अर्बन पीपल के बारे में, जो लोग गांव में रहते हैं और जो लोग शहरों में रहते हैं, तो उनको लेके कुछ प्रेजुडिसेस रहती हैं लोगों की आपस में एक दूसरे के लिए। वही प्रेजुडिसेस की जो स्टेटमेंट्स हैं वो यहाँ पर दी गई हैं, जिससे ये क्लियर किया जाएगा कि किस टाइप से हम प्रेजुडिसेस को फॉलो करते हैं या Prejudice का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, उसका सेंस क्या होता है।
तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दी गई है आपको, एक है रूरल के बारे में और एक है अर्बन के बारे में। तो रूरल पीपल के बारे में क्या बोला गया है, more than fifty percent of all Indians live in villages. People in villages do not like to use modern technology. In peak harvesting and plantation season, families spend twelve to fourteen hours working in the fields. Villagers are forced to migrate to cities in search of work. तो पचास परसेंट से ज़्यादा जो इंडियंस है, इंडियन पॉपुलेशन जो है वो आपकी गाँव में रहती है। विलेज के जो लोग होते हैं वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी को पसंद नहीं करते हैं। फिर जब प्लांटेशन वाला सीज़न आता है, जब हार्वेस्टिंग या प्लांटेशन किया जाता है वो जिन सीजन्स में, उन सीजन्स में जो रूरल फैमिली होती हैं वो अपने फील्ड्स में बारह से चौदह घंटे तक काम करती हैं। जो विलेजर्स होते हैं वो उनको माइग्रेट करना पड़ता है, किस लिए? ताकि वो शहरों में जाकर काम ढूंढ सकें, क्योंकि गाँव जो विलेजेस हैं उनमें उन्हें रहने के लिए प्रॉपर जो अर्निंग्स होती हैं या फिर एक फाइनेंशियल नीड जो होती है किसी फैमिली की, वो कंप्लीट नहीं हो पाती, तो इसकी वजह से वो शहरों में माइग्रेट करना स्टार्ट कर देते हैं। अब ये जो सारी स्टेटमेंट दी गई है ये प्रेजुडिसेस हैं जो कि रूरल इंडिया के बारे में रखी जाती हैं कई लोगों के द्वारा। कैसे पचास परसेंट से ज़्यादा इंडियंस विलेजेस में रहते हैं, ये अगर स्टेटमेंट हम सही मान भी लें तो इसमें कोई ख़राबी नहीं है। अब फिर ये कहते हैं कि मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ नहीं होता है, तो ये भी एक प्रेजुडिसेस Prejudice ही है जो कि सही नहीं है। आज गाँव में भी बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ किया जाता है। हार्वेस्टिंग और प्लांटेशन के सीज़न में जो फैमिलीज़ होती हैं वो बारह से चौदह घंटे काम करती हैं। ये घंटे हम नहीं नाप सकते हैं क्योंकि उनको कितना काम करना है ये उन पे डिपेंड करता है, और उनका बारह घंटे करना, चौदह घंटे करना है, चौबीस घंटा करना काम, वो उन पे डिपेंड करता है कि उनको कितना अपने फील्ड से कितना प्रोडक्शन उन्होंने किया है, तो उसको किस तरीके से वो कर रहे हैं। तो काम करें ना करें वो उनकी मर्ज़ी है, हम ये जज करने वाले नहीं होते कि वो सारा दिन काम में ही लगे रहते हैं या लेबर वर्क ही करते रहते हैं। फिर विलेजेस में बताया गया है कि माइग्रेट करते हैं, तो हाँ ये एक आ, है प्रॉब्लम इशू रहा है कि वो माइग्रेट कर जाते हैं काम को लेकर, लेकिन ये कहना गलत होगा कि वहाँ पर फैसिलिटीज़ बिल्कुल भी नहीं हैं। कई जगह अभी भी नहीं है, ये मान सकते हैं, और बहुत सारी लेबर्स जो हैं वो माइग्रेट कर रही करती हैं शहरों की तरफ, लेकिन अभी जो कुछ सिचुएशन आपने देखी होगी पेंडेमिक के टाइम में, जो लेबर्स थे उन्हें शहरों में भी काम छोड़कर जाना पड़ा और माइग्रेट करना पड़ा अपनी विलेजेस की तरफ। तो ये कुछ प्रेजुडिसेस हैं। आप कह नहीं सकते हो कि अगर किसी की फाइनेंशियल नीड है तो वो सिर्फ रूरल एरिया में रहकर ही कंप्लीट करे या फिर अर्बन एरिया में रहकर ही कंप्लीट करे। ये टोटली उस पर डिपेंड करता है और उसकी जो कंडीशंस हैं जहाँ पर वो रह रहा है उन पर डिपेंड करेगा। अगर वो जहाँ रहते हैं, चाहे वो रूरल एरिया में रहें, अर्बन एरिया में रहें, उनको प्रॉपर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं ताकि वो उनसे अपनी सफिशेंट अर्निंग कर कर सकें अपनी फैमिली के लिए, खुद के लिए, तो उन्हें कहीं माइग्रेट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और अगर नहीं प्रोवाइड की जा रही है या उनके पास इतनी फैसिलिटी नहीं है कि वो फाइनेंशियली अपनी फैमिली को सिक्योर कर सकें, खुद को सिक्योर कर सकें, अपने लाइवलीहुड को चला सकें, सर्वाइव कर सकें, तो उन्हें माइग्रेट तो करना ही पड़ेगा। और माइग्रेशन सिर्फ गाँवों से शहरों का नहीं होता, शहरों से शहरों का या फिर कंट्री से कंट्री का भी होता है। तो यहाँ पर भी ये एक Prejudice की तरह हम देखते हैं। फिर आता है अर्बन पीपल के बारे में। Life in the city is easy, people here are spoiled and lazy. तो अर्बन पीपल के बारे में बारे में शहरों में रहने वाले लोगों के बारे में कहा गया है कि जो सिटी में रहने वाले लोग हैं उनकी लाइफ बड़ी इजी होती है और जो लोग यहाँ पर रहते हैं वो बहुत ही बिगड़े हुए होते हैं और लेज़ी होते हैं। तो ये एक कंप्लीट Prejudice है जो कि सही नहीं है बिल्कुल भी। In cities families spend very little time with each other. तो जो शहरों में रहते हैं फैमिलीज़, वो शहरों में रहने वाली फैमिलीज़ एक दूसरे के साथ बहुत कम टाइम स्पेंड करते हैं। ये फैमिली टू फैमिली डिपेंड करता है। ये भी एक Prejudice हमारे सामने मिलती है देखने के लिए। People in cities only care about money, not about people. तो शहरों में रहने वाले लोग जो होते हैं वो सिर्फ मनी पर फोकस करते हैं, लोगों के बारे में उन्हें कोई चिंता नहीं होती है, वो लोगों की केयर नहीं करते, सिर्फ पैसे की केयर करते हैं। Living in a city is expensive, a large part of people earning is spent on rent and transport. तो ये भी एक Prejudice है कि हाँ है, एक्सपेंसिव है, ज़्यादातर सिटीज़ एक्सपेंसिव हो सकती हैं, सभी सिटीज़ एक्सपेंसिव नहीं हैं। जो ज़्यादातर लोग हैं जो शहरों में रह रहे हैं वो स्पेंड करते हैं अपनी अर्निंग्स को ट्रांसपोर्ट पर या रेंट पर। तो ये डिपेंड करता है उनकी अर्निंग्स पर कि वो कितना अर्न कर रहे हैं, कितना रेंट पर दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, या कितना ट्रांसपोर्ट पर खर्च कर रहे हैं। तो ये जो सारी स्टेटमेंट्स हमने देखी ये Prejudice इसमें काउंट होती हैं। तो आप समझ ही चुके हो, होंगे कि किस तरीके से जब हम अपने नेगेटिव ओपिनियंस को दूस नेगेटिव ओपिनियंस के साथ दूसरों को जज करने लगते हैं, तब वहाँ पर हम Prejudice को यानी कि पूर्व धारणा को कायम कर रहे होते हैं, Prejudice को फॉलो कर रहे होते हैं।
Some of these statements see villagers as ignorant and see people in cities as money minded and lazy. तो हमने यहाँ पर अपनी स्टेटमेंट्स में पढ़ा कि जो विलेजेस होते हैं वो इग्नोरेंट होते हैं और जो शहरों के लोग होते हैं वो मनी माइंडेड होते हैं और लेज़ी होते हैं। When our opinions about certain people are always negative, seeing them as lazy, stingy, as some of these statements, then these become prejudices that we carry about them. तो जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले भी समझा कि अगर हम अपने ओपिनियंस बना लें सर्टेन लोगों के बारे में और हमेशा वो नेगेटिव ही रहें, हम दूसरों को लेज़ी समझें, स्टिंजी समझें, तो इस तरीके की जो स्टेटमेंट्स हैं वो हमारे प्रेजुडिसेस बन जाते हैं, यानी कि these become prejudice that we carry about them. हम आ, लोगों के बारे में जो नेगेटिव ओपिनियंस लेकर चल रहे हैं किसी भी तरीके के, वो सिर्फ रूरल या फिर अर्बन पीपल से ही रिलेटेड नहीं है, किसी भी रिलीजन से, कास्ट से, क्रीड से, कंट्री से रिलेटेड अगर हमारे ओपिनियंस नेगेटिव हैं और नेगेटिवली हम जज कर रहे हैं बिना सारे एस्पेक्ट्स को आ, समझे हुए, तो हम वहाँ पर प्रेजुडिसेस को यूज़ कर रहे होते हैं, पूर्व धारणा कायम कर रहे होते हैं। Prejudice means to जज other people negatively और see them as inferior. तो हमने पहले भी समझा और फिर से समझते हैं कि Prejudice क्या है। जब हम लोगों को नेगेटिवली जज करते हैं और उन्हें अपने से इंफीरियर समझते हैं, तब हम वहाँ पर Prejudice का यूज़ कर रहे होते हैं, पूर्व धारणाएँ कायम कर रहे होते हैं। When we think that only one particular way is the best and right way to do things, we often end up not respecting others who may prefer to do things differently. तो जब हम किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को करने के लिए ये कहते हैं कि इसे करने का सिर्फ एक यही बेस्ट तरीका है या राइट तरीका है, इसे इसी तरीके से करना चाहिए, तो हम कहीं ना कहीं उन लोगों की डिसरिस्पेक्ट कर रहे होते हैं जो कि उसी काम को डिफरेंट तरीके से करना पसंद करते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया गया है। For example, if we think English is the best language and other languages are not important, we are judging these other languages negatively. तो जब हम ये कहते हैं कि इंग्लिश ही एक बेस्ट लैंग्वेज है और बाकी जो सारी लैंग्वेज हैं वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, तो हम इंग्लिश को तो प्रेफरेंस दे रहे हैं, यानी कि इंग्लिश को सुपीरियॉरिटी की कैटेगरी में रख रहे हैं और बाकी सारी लैंग्वेजेस को हम कह रहे हैं कि ये इम्पॉर्टेंट नहीं है, तो ये इन्फीरियर है इंग्लिश से। तो हम यहाँ पर Prejudice का यूज़ कर रहे होते हैं, यानी कि पूर्व धारणा कायम कर रहे होते हैं।
As a result, we might not respect people who speak languages other than English. तो होता क्या है कि जब हम ये बोलते हैं कि इंग्लिश ही बेस्ट लैंग्वेज है, बाकी सारी लैंग्वेज इंपॉर्टेंट नहीं है, तो हम अदर लैंग्वेजेस को नेगेटिवली यूज़ नेगेटिवली जज कर रहे हैं। और इस टाइम पर हम एक और काम करते हैं कि हम उन लोगों को भी इंफीरियर समझने लगते हैं जो कि इंग्लिश के अलावा कोई और लैंग्वेज बोलते हैं। यानी अगर किसी को अगर इंग्लिश लैंग्वेज बोलनी नहीं आती है तो हम उस इंसान की डिसरिस्पेक्ट कर रहे होते हैं। We can be prejudiced about many things, people's religious beliefs, the color of their skin, the region they come from, the accent they speak in, the clothes they wear, et cetera. तो हम prejudiced काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर होते हैं। किन किन चीज़ों को लेके? अगर आ, कोई किसी और रिलीजन को फॉलो करता है, यानी कुछ लोग जो अलग रिलीजन को फॉलो करते हैं, अलग बिलीफ्स रखते हैं, उनका स्किन कलर और है, यानी कि बात की जाए कि कोई गोरा है, कोई काला है, या कोई मीडियम कलर है किसी का जिसे हम व्हाइटिश कहते हैं, या फिर उनकी एक्सेंट अलग हो लैंग्वेज को बोलने की, जैसे इंग्लिश को ही बोलने की हर एक रीजन के जो लोग हैं उनकी अपनी एक अलग एक्सेंट होती है, या फिर उनके कपड़ों के पहनने का जो तरीका है वो अलग हो, तो हम यहाँ पर एक Prejudice कायम कर लेते हैं, या हम उनके रिलीजन को लेके, उनके ड्रेस सेंस को लेके, उनकी कलर ऑफ स्किन को लेकर प्रेजुडिस्ड हो जाते हैं, पूर्व धारणा कायम कर लेते हैं। Often our prejudices about others are so strong that we don't want to form friendship with them. हमारे Prejudice, हमारी पूर्व धारणाएं इतनी स्ट्रॉन्ग होती हैं कितनी बार कि हम दूसरे रीजन से आने वाले लोगों के साथ, दूसरे रिलीजन से आने वाले लोगों के साथ, या ऐसे लोगों के साथ जो हमसे डिफरेंट हैं, उनके साथ हम फ्रेंडशिप तब करना भी पसंद नहीं करते हैं, उन्हें अपने से दूर ही रखते हैं, उनसे ज़्यादा फेमिलियर नहीं होते। At times we may even act in ways that hurt them. तो कितनी बार इस ऐसे में हम उन लोगों को हर्ट कर जाते हैं। क्रिएटिंग Stereotypes, तो हमने ऊपर पढ़ा Prejudice के बारे में, अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे Stereotypes के बारे में। तो ये Stereotypes क्या होते हैं पहले हम ये समझ लेते हैं। स्टीरियोटाइप में होता क्या है कि हम आ, अलग अलग तरीके के अलग अलग रूल्स हर किसी के लिए सेट कर देते हैं और उन्हीं को फॉलो कर रहे होते हैं बिना किसी लॉजिक के। तो चलिए पहले जानते हैं कि इसमें क्या कहा गया है। All of us are familiar with gender differences. What does it mean to be a boy or girl? तो हम सभी जेंडर डिफरेंसेस के बारे में जानते हैं जो कि लड़के लड़कियों के बीच किया जाता है। Many of you would say we are born as boys and girls. तो हम में से कई लोग कहते हैं कि हम लड़का पैदा हुआ है, हम मतलब एज अ बॉय हम पैदा हुए हैं या एज अ गर्ल हम पैदा हुए हैं। It is a given, तो ये गिवन है, ये हमें दिया गया है, हमें लड़का बनाकर भेजा गया है यहाँ पर या लड़की बनाकर भेजा गया है हमारी अर्थ पर, ये हमें गिवन है, इसमें हम कुछ कर नहीं सकते। What is there to think about, तो इसमें सोचने वाली बात क्या है। Let's see if this is the case. तो चलिए हम कुछ और स्टेटमेंट्स देखते हैं। अगर ये सारे केसेस यहाँ पर दिए गए हैं, यानी कि अगर ऐसा कुछ केस है कि आप लड़का और लड़की हैं तो उसके ले उसको लेकर सोचने वाली क्या बात है, इसको समझने के लिए हमें कुछ यहाँ पर स्टेटमेंट्स दी गई हैं, उनको पहले समझते हैं। यहाँ पर बोला गया है arrange the statements given below in these two sections according to what you think is appropriate for the section. तो यहाँ पर दो सेक्शन क्रिएट किए गए हैं, गर्ल्स और बॉयज़। हर एक सेक्शन में five mark one to five number तक मार्क किया गया है, वन टू फाइव नंबर दिए गए हैं। अब ये जो वन टू फाइव नंबर्स दिए गए हैं इनमें हमें ये जो स्टेटमेंट्स हैं, टेन स्टेटमेंट्स हैं, इनको लिखना है। और ये वो स्टेटमेंट्स हैं जो कि कुछ लड़कियों के बारे में कही जाती हैं और कुछ लड़कों के बारे में कही जाती हैं। तो इनसे हमें पता चलेगा कि किस तरीके से लड़का या लड़की होने पर जो हमने एक क्वेश्चन मार्क लगाया है कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन फ़र्क पड़ता है क्योंकि जेंडर डिफरेंसेस क्रिएट किए जाते हैं और वो कैसे क्रिएट किए जाते हैं वो हम यहाँ पे समझेंगे। They are well behaved, तो वेल बिहेव्ड कौन होती हैं? गर्ल्स होती हैं। They are soft spoken and gentle, तो जेंटल कौन होती है और सॉफ्ट स्पोकन कौन होती हैं? लड़कियां होती हैं। They are physically strong, physically strong कौन होते हैं? बॉयज़ होते हैं। They are naughty, तो नॉटी तो सिर्फ लड़के ही हो सकते हैं। They are good at dance and painting, तो डांस में और पेंटिंग करने में कौन अच्छे होता है? तो वो लड़कियां होती हैं। They don't cry, लड़कों से बोला जाता है कि वो उन्हें रोना नहीं चाहिए या वो रोते नहीं हैं, तो ये इनके लिए बोला गया, यानी कि लड़कों के लिए। They are rowdy, rowdy कौन होते हैं? तो वो भी लड़कों के लिए आता है। They are good at sports, तो स्पोर्ट्स में कौन अच्छा होता है? तो उसमें भी लड़कों को अच्छा बताया जाता है। They are good at cooking, cooking में कौन अच्छे होती हैं? तो वहाँ सिर्फ लड़कियों का नाम आता है। They are emotional, emotional कौन होता है? तो वहाँ सिर्फ लड़कियाँ इमोशनल होती हैं।
तो अब ये जो स्टेटमेंट्स दी गई हैं यही वो Stereotypes हैं जो कि आपको जेंडर डिफरेंसेस को लेकर समझाने के लिए ज़रूरी हैं या आपको समझने के लिए ज़रूरी हैं। ऐसी और भी बातें हैं जिन्हें हम Stereotypes की कैटेगरी में रखते हैं। यहाँ हम जेंडर डिफरेंस का एग्जाम्पल ले रहे हैं ताकि हम स्टीरियोटाइप को समझ सकें। तो ये जो सारी की सारी स्टेटमेंट्स हैं ये डिवाइड की गई गर्ल्स और बॉयज़ के बीच में। तो ये ही क्यों इम्पोर्टेंट है कि वेल बिहेव्ड भी लड़की होगी, सॉफ्ट स्पोकन और जेंटल भी लड़की होगी, डांस में पेंटिंग में भी लड़की ही अच्छी होगी और कुकिंग और में भी लड़की को ही अच्छा होना ज़रूरी है और इमोशनल तो लड़कियों का ही होना बनता है। तो ये सारी जो क्वालिटीज़ हैं जो लड़कियों के लिए सेट कर दी गई हैं वो लड़कों पर क्यों हम अप्लाई नहीं कर सकते? क्या लड़कों का वेल बिहेव होना ज़रूरी नहीं है या उनका सॉफ्ट स्पोकन और जेंटल होना सही नहीं है? या फिर अगर लड़कों को डांस करने का या पेंटिंग बनाने का शौक़ है तो क्या वो गलत हो जाता है? या अगर बोला जाए कि अच्छा लड़के भी इमोशनल होते हैं और वो भी कुकिंग करते हैं जैसे कि की जाती हैं, बहुत सारे लड़के शेफ़ होते हैं, बहुत सारी जगहों पर वो क्या कहते हैं आपकी पेस्ट्री शॉप्स जो होती हैं उनको रन कर रहे होते हैं, बहुत सारे ऐसे आइटम्स होते हैं आपके खाने के जो कि या फिर जिनके बिज़नेस में लड़के भी होते हैं। तो सिर्फ खाना बनाने को लेकर लड़कियों पर क्यों बोला गया कि लड़कियां ही खाना बनाने में अच्छी होती हैं? और यहाँ पर और भी स्टेटमेंट्स दी गई जैसे कि फ़िज़िकली स्ट्रॉन्ग होना, नॉटी होना या ना रोना या फिर स्पोर्ट्स में अच्छा होना, ये सारी जो बातें हैं लड़कों को ही क्यों दी गई? लड़कियों की जो फ़िज़िकल स्ट्रेंथ है वो भी अच्छी हो सकती है, वो भी फ़िज़िकली उतनी स्ट्रॉन्ग हो सकती हैं अगर जितने लड़के हैं। हाँ, एक कैटेगराइजेशन आप कर सकते हैं कि जो गॉड गिवन बॉडीज़ हैं लड़के और लड़की की, तो उसमें डिफरेंसेस हैं, लेकिन किसी की फ़िज़िकल स्ट्रेंथ कितनी होगी उसके लिए उसको उसका जो न्यूट्रिशन है वो डिपेंड करेगा, उसको किस इन्वायरमेंट में रखा जा रहा है वो उस पर डिपेंड करेगा, उसके जीन्स भी डिपेंड करेंगे, यानी जीन्स पर भी डिपेंड होगा। और जैसे कि हम देखते भी हैं कि बहुत सारी जो लड़कियां हैं वो आज रेसलिंग भी करती हैं, स्पोर्ट्स भी खेलती हैं। तो ये कहना कि कुछ जो चीज़ें हैं वो सिर्फ लड़के कर सकते हैं या कुछ जो चीज़ें हैं सिर्फ वो लड़कियों के लिए बनाई गई हैं, तो ये जो पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स फिक्स कर दी गए हैं, रूल्स और रेगुलेशंस फिक्स कर दिए गए हैं, अजम्पशंस बना ली गई हैं, तो यही Stereotypes हैं, इन्हीं को Stereotypes बोला जाता है। चलिए आगे पढ़ते हैं, इसमें और क्या बताया गया है।
Uh, if we take the statement they don't cry, you will see that this is a quality that is generally associated with boys and men. तो जैसे कि हमने पढ़ा स्टेटमेंट में कि ये बोल दिया गया है कि वो रोते नहीं हैं या उनको रोना नहीं चाहिए, तो किसके लिए बोला जाता है? लड़कों के लिए। तो ये क्यों बोला जाता है और ये क्यों कहा जाता है, इसको अगर लॉजिकली सोचा जाए तो इसमें ज़रूर फॉल्ट मिलेगा। अगर किसी को कोई चोट लगती है तो वो लड़का होगी या लड़की होगी, दोनों को ही रोना आएगा। कोई इमोशनली लो फील कर रहा है तो रोना दोनों को ही आएगा, पर उनके लिए एक ये पैरामीटर फिक्स कर दिया गया है कि अगर आप लड़के हो, आप आ, पुरुष हो, तो आपको रोना नहीं चाहिए। As babies or children, when boys fall and hurt themselves, their parents and other family members often console them by saying, "Don't cry, you are a boy." तो जब भी जो बच्चे होते हैं, जब लड़के, जो भी लड़के हैं वो बच्चे हैं या बचपन में उन उनको कहा जाता है कि अगर वो गलती से गिर गए या उन्हें चोट लग गई और वो रोने लगे तो बोलेंगे कि आपको रोना नहीं चाहिए क्योंकि आप लड़के हो। तो ये उनकी फैमिली वाले ही उन्हें पहले बता देते हैं कि आप रोओगे नहीं क्योंकि आप एक लड़के हो। Boys are brave, they don't cry. लड़के तो ब्रेव होते हैं और उन्हें रोना नहीं चाहिए, वो रोते नहीं हैं। As children grow up, they start believing that boys do not cry, so that even if a boy feels like crying, he stops himself from doing so. तो क्योंकि उनकी बचपन में ही ये ऐसी अपब्रिंगिंग हो जाती है कि भाई आप लड़के हो, आपको रोना नहीं है, और बड़े होकर अगर वो कुछ आ, बुरा फील कर रहे हैं या फिर कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं कि उन्हें रोना आ रहा है, तो फिर भी वो अपने आप को ज़बरदस्ती रोकते हैं, फोर्सफुली रोकते हैं। क्यों? क्योंकि वो लड़के हैं और लड़कों को रोना नहीं चाहिए, ऐसा उन्हें बता दिया गया है और पहले से ही ये समझाया गया है, तो वो आगे चलकर भी इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखते हैं और नहीं रोते हैं। हालांकि चीज़ें बदल रही हैं, लेकिन ये Stereotypes जो क्रिएट किए गए हैं हमें उन्हें यहाँ पर समझना है। He also believes that crying is a sign of weakness. और ये माना जाता है कि जो रोते हैं वो वीक होते हैं। जो रोना है एक साइन ऑफ वीकनेस की तरह माना जाता है। अगर आप रो दिए तो आप कमज़ोर हो। So even though both boys and girls sometimes wants to cry, हालांकि दोनों ही लड़के और लड़कियां कभी कभी उन्हें रोने का मन करता है, especially if they are angry or in Pain, जब वो गुस्से में होते हैं या फिर वो पेन में होते हैं। As they grow older, boys learn or teach themselves not to cry. तो जब लड़के बड़े हो रहे होते हैं तो उन्हें ये सिखा दिया जाता है या लड़के ये सीख जाते हैं कि उन्हें रोना नहीं है। यानी किसी को पेन हो रहा है या किसी को गुस्सा आ रहा है, चाहे वो लड़का है या लड़की है, कभी ना कभी उसका रोने का मन होगा। लेकिन लड़कों को क्योंकि सिखा दिया गया है कि भाई आप लड़के हो तो आपको ये सीखना ही होगा कि आप रो नहीं सकते हो, आपको रोना नहीं चाहिए। If a grown boy cries, then he feels that others will either tease him or laugh at him, and so he stops himself from doing so in front of others. तो अगर कोई बड़ा लड़का है और उसको रोना आ रहा है, लेकिन वो ये फील करता है कि अगर वो दूसरों के सामने रो रोता है तो वो लोग उसे टीज़ करेंगे या उस पर हंसेंगे, तो इस वजह से वो अपने आप को रोकता है और दूसरों के सामने नहीं रोता है। This is the way boys are and this is how girls are. These are statements we hear constantly and accept without even thinking, and we start believing that each one of us must behave accordingly. हम अक्सर ये सुनते आते हैं और कॉन्स्टेंटली सुनते हैं कि लड़के ऐसे होते हैं, लड़कियां ऐसी होती हैं। तो लड़के ऐसे होते हैं, लड़कियां ऐसी होती हैं, ये कहने का मतलब ये है कि कुछ सर्टेन रूल्स बनाए गए या कुछ सर्टेन थॉट्स डेवलप किए गए हमारी सोसाइटी में लड़के और लड़कियों की बिहेवियर को लेके कि भाई लड़का है तो इस पर्टिकुलर वे में बिहेव की करेगा और लड़की है तो इस पर्टिकुलर वे में बिहेव करेगी। तो ये सारी बातें हम सुनते आते हैं और उन्हें एक्सेप्ट भी कर लेते हैं बिना कुछ सोचे समझे कि जो कहा जा रहा है वो कितना सही है या कितना गलत है। We fit all boys and all girls into an image that society create around us. तो हम सारे लड़कों को और लड़कियों को एक ऐसी इमेज में फिट करते हैं जो कि सोसाइटी ने बनाई है हमारे हमारे चारों तरफ, यानी कि जो सोसाइटी में रहने वाले कुछ लोग हैं या सोसाइटी में एक स्टेटस को जो फॉलो किया जा रहा है कि भाई लड़की इस तरीके से ही होनी चाहिए और लड़का जो है वो इस तरीके का ही होना चाहिए। तो ये जो इमेजेस क्रिएट कर दी गई हैं उनके बारे में हमें सोचना चाहिए, और क्योंकि हम सोच नहीं रहे हैं और ये जो इमेजेस क्रिएट की गई हैं यही Stereotypes में हम काउंट करते हैं, यानी कि रूढ़िबद्ध धारणाएं हैं ये।
You can take other statements such as they are soft and gentle or they are well behaved and discuss how these are applied to girls. तो यहाँ पर आपको एक स्टेटमेंट दी गई है कि वो सॉफ्ट स्पोकन और जेंटल होती हैं, वो वेल बिहेव्ड होती हैं। तो इसे डिस्कस करने के लिए बोला गया है कि किस तरीके से ये अप्लाई होता है सिर्फ लड़कियों के लिए। Do girls possess these qualities at birth और do they learn such behaviour from others? तो क्या लड़कियाँ जब जन्म लेती हैं, जब पैदा होती हैं, तो वो पैदा होने के साथ ही सॉफ्ट स्पोकन होती हैं, जेंटल होती हैं या वेल बिहेव्ड होती हैं, या फिर ये जो सारी क्वालिटीज़ हैं वो पजेस करती हैं अपनी फैमिली से, अपने आसपास के लोगों से? ये जो बिहेवियर उन्हें सिखाया जाता है वो कैसे लर्न करती हैं इसको? तो ये जो बिहेवियर लर्न किया जाता है लड़कियों के द्वारा वो सिर्फ और सिर्फ लड़कियां ही कर सकती हैं, लेकिन क्या हम ये सारा बिहेवियर, जेंटल होना, सॉफ्ट स्पोकन होना या वेल बिहेव्ड होना, ये सब लड़कों पर भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि लड़कों को भी सिखा सकते हैं, जो कि सिखाना भी ज़रूरी है। What do you think about girls who are not soft and gentle and those who are naughty? तो उन लोग लड़कियों के बारे में क्या समझोगे आप जो कि सॉफ्ट स्पोकन नहीं है, जेंटल नहीं है और नॉटी भी हैं? क्योंकि नॉटी होना सिर्फ लड़कों के लिए अप्लाई एप्लीकेबल किया गया है कि भाई हाँ, लड़का है तो नॉटी हो सकता है, लड़की है तो नॉटी नहीं होगी। तो इसको कैसे आप आ, देखते हो? यहाँ पर ये समझने के लिए बोला गया है। अगर लड़की सॉफ्ट स्पोकन नहीं है और जेंटल भी नहीं है तो ये ज़रूरत क्या है कि उसको सॉफ्ट स्पोकन और जेंटल ही होना है। एट टाइम्स we feel कि हम सॉफ्ट स्पोकन नहीं रह पाते हैं और हम जेंटल भी नहीं रह पाते हैं। मोस्ट ऑफ the time हमें ये क्वालिटीज़ पजेस करनी चाहिए, लेकिन एज अ गर्ल नहीं बल्कि एज अ ह्यूमन बीइंग, क्योंकि हर ह्यूमन बीइंग को सॉफ्ट स्पोकन भी होना चाहिए, जेंटल भी होना चाहिए और नॉटी होना हर किसी बच्चे की अपनी टेंडेंसी पर डिपेंड करता है कि वो नॉटी है या वो शाय है। वो जैसा भी है उसको वैसे हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, ना कि उनकी जेंडर को डिफ्रेंशिएट करके हमें उन्हें कैटेगराइज करना चाहिए अलग अलग रूल्स रेगुलेशंस के साथ या अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ। When we fix people into one image we create a stereotype. तो यहाँ पर यहाँ साफ साफ बोला गया है कि जब हम लोगों को एक इमेज में फिक्स करना स्टार्ट कर देते हैं, उनके बारे में एक फिक्स इमेज क्रिएट कर लेते हैं, तो हम वहाँ पर स्टीरियोटाइप क्रिएट कर रहे होते हैं, यानी कि रूढ़िबद्ध धारणाएं बना रहे होते हैं। कैसे? When people say that those who belong to a particular country, religion, sex, race or economic background are stingy, lazy, criminal or dumb, they are using stereotypes.
तो हमने स्टीरियोटाइप को कैसे हम समझ सकते हैं ये हमने समझा था जेंडर डिफरेंसेस को लेकर। अब हम समझते हैं कि बाकी के Stereotypes भी कैसे क्रिएट किए जाते हैं। तो जब हम ये बोलते हैं या जब कुछ लोग ये बोलते हैं कि किसी particular country, religion, sex, race या इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आने वाले लोग स्टिंजी होते हैं, लेज़ी होते हैं, क्रिमिनल होते हैं या फिर डम होते हैं, तो हम वहाँ पर Stereotypes यूज़ कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि there are stingy and generous people everywhere, in every country, in every religion, in every group, whether rich or poor, male or female. तो ये जो स्टिंजी और जेनरस पीपल होते हैं वो हर कहीं आपको देखने के लिए मिलेंगे, हर कंट्री में, हर रिलीजन में, हर ग्रुप में, चाहे वो अमीर हो या फिर गरीब हो, मेल हो या फीमेल हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किसी पर्टिकुलर कास्ट को या किसी पर्टिकुलर रेस को, पर्टिकुलर इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आने वाले लोगों के ही बारे में हम आ, ये माने कि वो क्रिमिनल हैं, लेज़ी हैं या डम हैं। अच्छे लोग हर जगह होते हैं, बुरे लोग भी हर जगह होते हैं, तो हमें किसी को भी टारगेट नहीं करना चाहिए। And just because some people are like that, it is not fair to think that everyone will be the same. सिर्फ इसलिए कि क्योंकि कुछ लोग आ, उस तरीके के हैं, यानी कि गलत हैं, क्रिमिनल मेंटालिटी के हैं, लेज़ी हैं या डम हैं, और किसी पर्टिकुलर रिलीजन से, सेक्स से, रे, रेस से या फिर इकोनॉमिक बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, तो ये मैं मान लेना कि उस पर्टिकुलर रिलीजन, सेक्स, रेस या इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आने वाले सारे के सारे लोग ही गलत हैं या सारे के सारे लोग ही वैसे हैं, यानी कि क्रिमिनल मेंटालिटी के हैं, क्रिमिनल्स हैं या फिर डम या लेज़ी हैं, तो ये गलत होगा। यानी कि अगर कुछ लोग गलत निकल जाएं किसी कम्युनिटी के, तो बाकी के सारे लोगों को हम गलत नहीं मान सकते हैं। Stereotypes stop us from looking at each person as a unique individual with his or her own special qualities and skills that are different from others. तो जब हम स्टीरियोटाइप क्रिएट कर लेते हैं तो वो हमें दूसरे इंसानों को या दूसरे लोगों को एज अ यूनिक इंडिविजुअल की तरह देखने से रोकते हैं। किस तरीके से? जब हम किसी के बारे में एक पर्टिकुलर इमेज क्रिएट कर लें अपने दिमाग में, जिसे हम Stereotypes कहते हैं, रूढ़िबद्ध धारणाएं कहते हैं, जब हम ये बना लेंगे किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के बारे में, रिलीजन के बारे में या उनसे आने वाले लोगों के बारे में या किसी भी एक इंडिविजुअल के बारे में, तो हम उनकी जो स्पेशल क्वालिटीज़ हैं, जो स्किल्स हैं, जो कि दूसरों से शायद अलग हो सकती हैं लेकिन अच्छी हैं, तो हम उन्हें इग्नोर कर रहे होते हैं।
तो इस तरीके से हम किसी भी इंसान को एज अ यूनिक इंडिविजुअल की तरह ट्रीट नहीं करते हैं जब हम स्टीरियोटाइप क्रिएट करने लग जाते हैं दूसरों के बारे में। They fit large numbers of people into only one pattern or type. ये जो स्टीरियोटाइप होते हैं ये लार्ज नंबर में लोगों को एक पैटर्न और या फिर एक टाइप में फिट करते हैं। Stereotypes affect all of us as they prevent us from doing certain things that we might otherwise be good at. ये जो Stereotypes हैं ये हम सभी को अफेक्ट करते हैं और इनकी वजह से होता क्या है कि हम उन चीज़ों को या उन कामों को करने से खुद को रोक लेते हैं जिसमें हम शायद बहुत अच्छे हैं या हम उसे बहुत अच्छे से कर सकते हैं। हमें उस काम को करने की काबिलियत है, लेकिन सिर्फ Stereotypes क्रिएट कर दिए गए हैं तो हम उन कामों को नहीं कर सकते। इसे एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। अभी हमने बॉयज़ और गर्ल्स के लिए जो Stereotypes क्रिएट किए गए हैं उनके बारे में पढ़ा था, तो उसमें ये आया था कि अगर स्पोर्ट्स में अच्छे होंगे तो लड़के अच्छे होंगे। अगर ये स्टीरियोटाइप क्रिएट किया गया है तो जो लड़कियां स्पोर्ट्स में अच्छी हैं उन्हें बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे स्पोर्ट्स के, या फिर वो अपने मन का काम नहीं कर पाएंगी, जिसकी वजह से, यानी कि जिस स्टीरियोटाइप की वजह से उन्हें रोका गया उसकी वजह से उनकी जो काबिलियत है वो बाहर नहीं आ पाएगी। तो यहाँ पर हमने पढ़ा और समझा स्टीरियोटाइप के बारे में कि स्टीरियोटाइप क्या है और इनकी वजह से कितनी सारे इश्यूज़ क्रिएट होते हैं और कितनी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं कुछ लोगों को। बहुत सारे Stereotypes हमारी सोसाइटी में क्रिएट किए गए हैं, लेकिन उनमें से भी एक जो कॉमन स्टीरियोटाइप है वो है उन बच्चों के बारे में जो कि चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की कैटेगरी में आते हैं। पहले इन्हें डिसेबल्ड बोला जाता था, डिसेबल्ड चाइल्ड या डिसेबल्ड चिल्ड्रन, लेकिन अब इन्हें चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स बोला जाता है। इन बच्चों के बारे में भी बहुत सारी स्टीरियोटाइप क्रिएट कर लिए जाते हैं, जो कि यहाँ पर आपको इन इमेजेस में दिखेंगे। इन इमेजेस में कुछ Stereotypes जो इनको लेकर बनाए गए हैं वो लिखे गए हैं, जैसे people say all sort of things, इनके बारे में लोग बहुत सारी बातें करते हैं, ऑब्वियसली नेगेटिव बातें ही होंगी। You look so different, इस तरीके से बोला जाता है अगर कोई बच्चा फिज़िकली फ़िट नहीं है जैसे कि एक नॉर्मल बच्चा होता है, नॉर्मल इन the sense कि बॉडी से नॉर्मल, बाकी वो नॉर्मल ही होते हैं, उनमें और कोई भी इश्यूज़ नहीं होते हैं। Is her mind okay, ये भी बोल दिया जाता है कि अगर किसी बच्चे को उसकी बॉडी पार्ट में कोई इशू है तो ये समझा जाता है कि उसके माइंड में भी कोई इशू होगा, जबकि जो जिन बच्चों की मेंटल हेल्थ में कुछ प्रॉब्लम होती है वो अलग कैटेगरी में आते हैं।
लेकिन जिन बच्चों के हाथ में, पैर में कोई इशू है, उनको भी ये बोल दिया जाता है कि हो सकता है इसके दिमाग में भी कुछ इशू है। तो इस तरीके के कुछ Stereotypes क्रिएट किए गए हैं जिनकी वजह से इन बच्चों को काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी होती है। जैसे इनका कॉन्फिडेंस बहुत लो होने लगता है, ये लोगों के साथ ज़्यादा सोशल नहीं हो पाते हैं। क्यों? क्योंकि इन्हें लगता है कि लोग इन्हें बस घूर रहे हैं और ये उनसे छुपना चाहते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल लो होने की वजह से इन बच्चों की एजुकेशन पर भी काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये बच्चे इनके लिए बनाए गए या इनके लिए जो क्रिएट किए गए हैं Stereotypes, उनसे बचने के लिए स्कूल, कॉलेजेस या फिर कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन जहाँ पर ये कुछ सीख रहे होते हैं, कुछ पढ़ रहे होते हैं, वहाँ पर जाना ये बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ इनकी एजुकेशन, इवन इनके फ्यूचर पर भी काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो हमें किसी भी टाइप के Stereotypes को क्रिएट करने से बचना चाहिए, क्योंकि इन Stereotypes का कोई लॉजिकल सेंस नहीं होता और इन Stereotypes की वजह से हम कितने ही लोगों को प्रॉब्लम्स में डाल रहे होते हैं या काफ़ी सारे लोगों को इनकी वजह से प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। तो चलिए मूव करते हैं अब अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, which is inequality and discrimination. तो अब हम यहाँ पर Inequality और discrimination के बारे में पढ़ेंगे। Discrimination happens when people act on their prejudices और stereotypes. तो discrimination कब होता है? जब लोग एक्ट करते हैं अपने prejudices पर, stereotypes पर। जो prejudices उन्होंने बना लिए हैं, जो stereotypes क्रिएट कर लिए गए हैं, जब लोग उन पर एक्ट करना शुरू करते हैं, उनको लेकर ही अपने सारे थॉट प्रोसेस को डेवलप करना स्टार्ट कर देते हैं, तब वहाँ पर discrimination स्टार्ट होता है। तो prejudices क्या थे? Prejudices थे कि रूरल पीपल ऐसे होते हैं, अर्बन पीपल ऐसे होते हैं, या Stereotypes कैसे थे कि लड़के ऐसे होते हैं और लड़कियां ऐसी होती हैं। तो जब हम prejudices और Stereotypes पर ही अपनी पूरे थॉट प्रोसेस को डेवलप कर लेते हैं, तब हम वहाँ पर discrimination कर रहे होते हैं दूसरे लोगों के साथ। If you do something to put other people down, if you stop them from taking part in certain activities and taking up jobs, or stop them from living in certain neighborhoods, prevent them from taking water from the same well or hand pump, or not allow them to drink tea in the same cups or glasses as others, you are discriminating against them. जब हम कुछ ऐसा करते हैं जिससे कि दूसरों को नीचा दिखाया जा सके या फिर उन्हें सर्टेन एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने से रोकते हैं, कुछ पर्टिकुलर जॉब्स में जाने से कुछ लोगों को रोक दिया जाता है, या फिर उन्हें अपने नेबरहुड में रहने से रोक दिया जाता है, या फिर उस कुएं से या हैंडपम्प से पानी लेने से रोका जाता है जहाँ से हम पानी लेते हैं। और इवन अगर हम जिस ग्लास या कप में चाय पीते हैं उस कप या ग्लास में हम चाय ना देकर उन दूसरे लोगों को दूसरे कप या ग्लास में चाय देते हैं और उन्हें अलग रखते हैं, उनका यूज़ हम नहीं करते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें की जाती हैं, ये सारी जो एक्टिविटीज़ की जाती हैं, उन्हें हम discrimination के अंदर रखते हैं, यानी कि यहाँ पर हम भेदभाव कर रहे होते हैं। Discrimination can take place because of several reasons. Discrimination जो है वो बहुत सारे रीजंस की वजह से आ, होता है। You probably recall from the previous chapter that Sameer एक and Sameer दो were different from each other in many ways. तो हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में एक स्टोरी पढ़ी थी जिसमें दो कैरेक्टर थे, समीर एक और समीर दो, और वो दोनों आपस में बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे। For example, they belong to different religions. जैसे कि यहाँ बताया गया है एग्जाम्पल के तौर पे कि वो जो दोनों थे वो डिफरेंट टाइप के रिलीजन को फॉलो करते थे। This is an aspect of diversity. ये जो रिलीजन का डिफरेंट होना है ये डाइवर्सिटी का एक एस्पेक्ट है। However, this diversity can also be a source of discrimination. लेकिन ये जो डाइवर्सिटी है ये भी एक सोर्स, एक स्रोत हो सकती है आपके discrimination की। Groups of people who may speak a certain language, follow a particular religion, live in specific regions, et cetera may be discriminated against as their customs or practices may be seen as inferior. तो कुछ लोग अगर सर्टेन uh, टाइप की लैंग्वेज बोलते हैं या फिर किसी पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करते हैं या फिर एक स्पेसिफिक रीजन में रह रहे होते हैं, स्पेसिफिक क्षेत्र में रह रहे होते हैं, तो ये सारी बातें भी उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करने का एक आधार बन जाती हैं। क्यों? क्योंकि उनके द्वारा जो कस्टम्स और प्रैक्टिसेस फॉलो किए जा रहे हैं उन्हें हम अपने द्वारा फॉलो किए जाने वाले कस्टम्स या प्रैक्टिसेस से इन्फीरियर समझते हैं, कम मानते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ये बताया गया है कि डिस्क्रिमिनेशन करने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं और इसमें आपको एग्जाम्पल दिया गया है हमारे प्रीवियस चैप्टर की एक स्टोरी का, जिसमें दो समीर थे, एक, एक था समीर एक और दूसरा था समीर दो, और वो दोनों ही डिफरेंट थे एक दूसरे से और दोनों का ही रिलीजन अलग अलग था। ये जो रिलीजन अलग होना होता है ये एक डाइवर्सिटी का एस्पेक्ट होता है, लेकिन इस की वजह से, रिलीजन अलग होने की वजह से भी डिस्क्रिमिनेशंस लोगों को फेस करने पड़ते हैं।
ऐसे ही अगर कुछ लोग अलग लैंग्वेज बोलते हैं, अलग जगह पर रहते हैं, किसी एक धर्म को फॉलो करते हैं, तो ये भी उनके लिए डिस्क्रिमिनेशन को फेस करने का आधार बन जाते हैं। यानी कि इनकी वजह से भी उनको डिस्क्रिमिनेशन फेस करने पड़ते हैं, भेदभाव फेस करने पड़ते हैं, क्योंकि उनके द्वारा जो रिलीजन फॉलो किया जाता है, वो जहाँ पर रहते हैं या उनके द्वारा जो भाषा बोली जाती है उसको हम इन्फीरियर मानते हैं, निम्न कोटि का मानते हैं। Another difference between the two Samirs was in their economic backgrounds. जो एक और डिफरेंस रहा समीर एक और समीर दो के बीच में, वो था उनका इकोनॉमिक बैकग्राउंड। समीर दो वॉज पुअर, जो समीर दो था वो गरीब था, जबकि समीर एक गरीब नहीं था। This difference, as you have read earlier, is not a form of diversity but of inequality. तो ये जो डिफरेंस है दोनों के इकोनॉमिक बैकग्राउंड में, इसे हम डाइवर्सिटी का पार्ट नहीं मानते हैं, इसे हम Inequality बोलते हैं, असमानता। ये हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में भी समझा था कि सभी तरीके के जो डिफरेंसेस होते हैं उन्हें हम डाइवर्सिटी में नहीं रखते, सारे डिफरेंसेस डाइवर्सिटी में नहीं आएंगे। कुछ डिफरेंसेस ऐसे हैं जो कि हमारी सोसाइटी में या हम लोगों के बीच में Inequality को क्रिएट कर रहे होते हैं। तो ये जो इकोनॉमिक बैकग्राउंड वाला जो डिफरेंस रहा, ये Inequality का पार्ट है। People who are poor do not have the resources और the money to meet their basic needs of food. जो लोग गरीब हैं उनके पास इतना पैसा नहीं है कि उनसे वो अपनी बेसिक नीड्स को भी कंप्लीट कर सकें। और बेसिक नीड्स क्या होती हैं? अब फूड, क्लॉथिंग और शेल्टर। आपका खाना हो गया, कपड़े हो गए और आपके रहने के लिए घर हो गया। तो बहुत सारे लोगों के पास इन बेसिक नीड्स को कंप्लीट करने के लायक भी पैसा नहीं है। They experience discrimination in offices, in hospitals, school etcetera. तो ये जो लोग हैं जिनके इकोनॉमिक बैकग्राउंड्स इतने अच्छे नहीं हैं या जो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं, उन्हें बहुत सारे डिस्क्रिमिनेशंस फेस करने पड़ते हैं। कहाँ कहाँ पर? ऑफिसेस में, हॉस्पिटल्स में, स्कूल्स में और बहुत सारी और जगहों पर। Where they are treated badly because they are poor. तो इन सभी जगहों पर जहाँ पर इन्हें बहुत ही बुरे तरीके से ट्रीट किया जाता है, बैडली ट्रीट किया जाता है, इसके पीछे का रीज़न क्या है कि क्योंकि ये गरीब हैं, क्योंकि उनका इकोनॉमिक बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग नहीं है, इसकी वजह से उन्हें काफ़ी सारे डिस्क्रिमिनेशंस को फेस करना पड़ता है काफ़ी सारी जगहों पर। Some people may experience both kinds of discrimination. कुछ लोग दोनों टाइप के, दोनों प्रकार के डिस्क्रिमिनेशंस को फेस करते हैं। They are poor and they belong to groups whose culture is not valued. तो जो लोग दोनों टाइप के डिस्क्रिमिनेशंस को फेस करते हैं, कौन कौन से टाइप के?
एक तो वो पुअर हैं, यानी कि उनका इकोनॉमिक बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग नहीं है, और दूसरा जो वो डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं वो अपने कल्चर की वजह से। क्यों? क्योंकि उनके कल्चर को वैल्यू नहीं किया जाता है, उस तरह से ट्रीट नहीं किया जाता है जैसे कि और कल्चर्स को किया जाता है। तो यहाँ पर कुछ लोगों को दोनों टाइप के डिस्क्रिमिनेशंस को, भेदभावों को सहना पड़ता है जस्ट because कि वो पुअर हैं और जिस कल्चर से वो बिलोंग करते हैं उसे वैल्यू नहीं दी जाती है। Tribals, some religious groups and even particular reasons are discriminated against for one or more of these reasons. तो जो ट्राइबल्स हो गए, आदिवासी हो गए, या कुछ ऐसे रिलीजियस रिलीजियस ग्रुप्स हैं या कुछ पर्टिकुलर रीजंस हैं जिन्हें इस तरीके के डिस्क्रिमिनेशंस को फेस करना पड़ता है, या तो एक वजह से या फिर दोनों वजह से, यानी कि या तो वो गरीब हैं इस वजह से या फिर जिस कल्चर से वो बिलोंग कर रहे हैं उसको वैल्यू नहीं की जा रही है उसकी वजह से। In the following section we will look at how a famous Indian was discriminated against. तो आगे हम एक ऐसी फेमस इंडियन पर्सनालिटी के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने इस तरीके के डिस्क्रिमिनेशन को फेस किया। This will help us understand the ways in which caste was used to discriminate against large number of people. और जब हम आ, उन इंडियन पर्सनालिटी के बारे में पढ़ रहे होंगे जिन्होंने इस डिस्क्रिमिनेशन को फेस किया, तब हम ये सम समझेंगे और समझ सकेंगे कि किस तरीके ने कास्ट ने एक बड़ा रोल प्ले किया है लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन को करने में। तो आगे बढ़ने से पहले हम यहाँ पर इस बॉक्स में जो बताया गया है हमें उसके बारे में पढ़ते हैं। इसमें भी एक कॉमन स्टीरियोटाइप के बारे में बताया गया है हमें। A common stereotype about some Muslims is that they are not interested in educating girls and therefore do not send girls to school. तो मुस्लिम के बारे में एक कॉमन स्टीरियोटाइप है कि वो अपनी बेटियों को या अपने घरों की लड़कियों को एजुकेट करने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते हैं और उन्हें स्कूल्स में नहीं एडमिशन करवाते हैं उनका। However, studies have now shown that poverty amongst Muslim is an important reason why Muslim girls do not attend school or drop out from school after a few years. तो यहाँ पर बताया गया है कि ये जो स्टीरियोटाइप क्रिएट किया गया कि मुस्लिम्स जो होते हैं वो अपनी बेटियों को, अपने घर की लड़कियों को एजुकेट नहीं करते हैं, इसके पीछे का रीज़न उनका रिलीजन नहीं है, बल्कि असली रीज़न ये है कि उस रिलीजन में जो पॉवर्टी है या जो आ, मुसलमान गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं वो अपनी बेटियों को स्कूल नहीं भेज पाते हैं, या उनके घर की जो बेटियां होती हैं, उनके घर की जो लड़कियां होती हैं वो जल्दी ही ड्रॉप आउट कर जाती हैं, जल्दी ही स्कूलों को छोड़ देती हैं।
Wherever effort has been made to reach education to the poor, there the Muslim community has shown an interest in sending their girls to school. तो एफर्ट्स काफ़ी किए जा रहे हैं कि जो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं बच्चे, उनको एजुकेट किया जाए और इसमें जो मुस्लिम कम्युनिटीज़ हैं वो भी अपना इंटरेस्ट शो कर रही हैं, यानी कि अगर उनके बच्चों को या उनके घर की बेटियों को पढ़ाने के लिए फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएँ तो वो ज़रूर उनको पढ़ने के लिए स्कूल में भेजेंगे और ऐसा हो भी रहा है। For example, in the state of Kerala, the distance between the school and the home is not much. There is a good government bus service that helps teachers reach schools in the rural areas, and over sixty percent of the teachers are women. These factors have helped children from poor families, including Muslim girls, attend school in much larger numbers. तो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर केरला स्टेट के बारे में कहा गया है कि केरला स्टेट में जो स्कूल है और लोगों के घर के बीच की जो दूरी है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से वहाँ पर बच्चे जो हैं वो स्कूल ज़्यादा जा सकते हैं, क्योंकि घर के बीच की दूरी कम है तो बच्चों को स्कूल जाने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। वहीं पर जो गवर्नमेंट है वहाँ की, उन्होंने एक बस सर्विस प्रोवाइड की है टीचर्स के लिए, ताकि वो ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर वहाँ के स्कूल्स में जाकर बच्चों को पढ़ा सकें। और वहाँ पर भी जो टीचर्स हैं वो सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा टीचर्स वीमेन हैं। ये जो सारे फैक्टर्स हैं ये हेल्प करते हैं किसी भी बच्चे के लिए जो कि पुअर फैमिली से आता है या फिर मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करता है कि वो जाकर स्कूल में अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर सके, अच्छे से स्कूल को अटेंड कर सके। ज़्यादा से ज़्यादा नंबर्स में बच्चे वहाँ पर जाते हैं, क्योंकि फैसिलिटीज़ अगर आप प्रोवाइड कर देंगे अच्छे से किसी को या कहीं पर भी, तो वो उन फैसिलिटीज़ को अवेल कर सकेंगे। इसी तरीके से जब आप एजुकेशन को लेकर कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाते हैं ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को या मुस्लिम फैमिलीज़ के बच्चों को, तो वो भी अपनी एजुकेशन कंप्लीट करने में इंटरेस्ट लेते हैं और एजुकेशन को कंप्लीट करते हैं। In other states where such efforts have not been made, children from poorer families, whether Muslim, tribal or so-called lower caste, find it difficult to attend school. तो जहाँ भी या जिन स्टेट्स में भी इस तरीके के एफर्ट्स नहीं लिए गए हैं, जैसे कि केरला स्टेट में लिए गए हैं, तो वहाँ पर चाहे मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करने वाले बच्चे हों, ट्राइबल हों या फिर लोअर कास्ट से बिलोंग करने वाले बच्चे हों, उनको प्रॉब्लम्स फेस करनी होती है, कठिनाइयाँ उठानी पड़ती हैं स्कूल जाने में, स्कूल अटेंड करने के लिए।
Therefore poverty not religion is the cause for non attendance of Muslim girl. तो याद रखिएगा, हमने अभी ऊपर पढ़ा था कि एक स्टीरियोटाइप क्रिएट किया गया कि जो मुस्लिम फैमिलीज़ हैं वो अपनी लड़कियों को, अपने घरों की बेटियों को पढ़ने के लिए नहीं भेजते हैं, वो उनकी एजुकेशन में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। लेकिन जो असली फैक्टर है वो है पॉवर्टी, रिलीजन फैक्टर नहीं है, पॉवर्टी फैक्टर है कि बच्चों की जो अटेंडेंस है वो कम होती है स्कूलों में, या जो मुस्लिम गर्ल्स हैं उनकी अटेंडेंस कम होती है स्कूलों में, या वो ड्रॉप आउट कर जाती हैं जल्दी स्कूल से। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, ऑन बीइंग डिस्क्रिमिनेटेड अगेंस्ट। तो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं अब कि भेदभाव का सामना करने पर, जब लोग भेदभाव का सामना करते हैं, डिस्क्रिमिनेशन को फेस करते हैं, तब क्या होता है। People are engaged in different kinds of work like teaching, carpentry, pottery, weaving, fishing, farming etcetera to earn a livelihood. तो आप सभी जानते हैं कि हर कोई इंसान डिफरेंट डिफरेंट टाइप के काम करता है अपने लाइवलीहुड को अर्न करने के लिए। कोई टीचर है, कोई कारपेंटर है, कोई फार्मिंग करता है, कोई वीविंग करता है, कोई पोट्री बनाता है। However, certain kinds of work are valued more than others. तो कुछ कामों को तो बहुत ज़्यादा वैल्यू किया जाता है, लेकिन कुछ कामों को बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं किया जाता है। Activities like cleaning, washing, cutting hair, picking garbage are seen as task that are of less value and people who do this work are seen as dirty or impure. तो क्लीनिंग करने की एक्टिविटीज़ जो लोग करते हैं, वॉशिंग की या हेयर कट जो करते हैं या गार्बेज जो पिक करते हैं, उन लोगों के काम को लेस वैल्यू किया जाता है, यानी कि उनके कामों को बहुत ही निम्न स्तर का समझा जाता है और जो लोग ये काम करते हैं उन्हें डर्टी और इम्प्योर माना जाता है। जबकि अगर वो लोग ये काम नहीं करेंगे तो बाकी के लोगों को ये काम करना पड़ेगा। तो इस तरीके से भी लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है काम के बेसिस पर भी। This belief is an important aspect of the caste system. ये जो बिलीफ है ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे कास्ट सिस्टम का। वो किस तरीके से? In the caste system communities, groups of people were placed in a sort of ladder where each caste was either above or below the other. तो कास्ट सिस्टम में क्या हुआ कि कुछ कम्युनिटीज़ के लोगों को तो अपर पोजीशन दी गई और कुछ कास्ट के लोगों को लोअर पोजीशन दी गई। एक लेडर को इमेजिन किया गया कि जो हमारी सोसाइटी है उस वो एक लेडर की तरह है और उसमें कुछ कास्ट तो लेडर की ऊपर वाली साइड में है और कुछ कास्ट लेडर की नीचे वाली साइड में है। Those who placed themselves at the top of this ladder called themselves upper caste and saw themselves as superior. तो जिन लोगों को इस लैडर पर, इस सीढ़ी पर ऊपर की तरफ पोजीशन मिली या ऊपर की तरफ जिन्हें रखा गया, तो उन्हें अपर कास्ट वाला बोला गया और उन्हें सुपीरियर माना गया। The groups who were placed at the bottom of the ladder were seen as unworthy and untouchables. और जिन लोगों को लैडर के नीचे की तरफ जगह मिली उन्हें अनवर्दी माना गया और अनटचेबल्स बोला गया, यानी कि अछूत नाम दिया गया उन्हें। तो हुआ क्या था कि जब सोसाइटी में ये कास्ट सिस्टम बना दिया गया कि कुछ कास्ट को अपर कास्ट बोला जाएगा और कुछ कास्ट को लोअर कास्ट बोला जाएगा, और उसमें भी जो ऐसे काम करते हैं लोग जैसे कि हेयर कट करना हो गया, गार्बेज पिक करना हो गया, जिन्हें डर्टी और इम्प्योर माना गया, उनको एक नाम दे दिया गया कि वो अनटचेबल्स हैं। तो इस तरीके से कास्ट सिस्टम ने भी सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन को जगह दी और डिस्क्रिमिनेशन को बढ़ावा दिया। Caste rules were set which did not allow the so-called untouchables to take on work other than what they were meant to do. तो कास्ट रूल्स जो बनाए गए उसमें क्या कहा गया कि जो अनटचेबल्स हैं उनको सिर्फ कुछ स्पेसिफिक काम करने दिए जाएंगे, स्पेसिफिक जॉब्स होंगी उनके लिए, उनको कुछ और कामों को करने से रोक दिया गया। जैसे for example, some groups were forced to pick garbage and removed dead animals from the village. तो कुछ जो लोग थे जिन्हें अनटचेबल्स बोला जाता था, उन लोगों को उन फोर्स किया जाता था कि आप गार्बेज पिक करिए और जो डेड एनिमल्स होते थे विलेज के अंदर उनको विलेज से बाहर ले जाइए। But they were not allowed to enter the homes of the upper caste or take water from the village well or even enter temples. तो जो अनटचेबल्स थे उनके साथ क्या हुआ कि उनको अपर कास्ट वाले अपने घर में भी नहीं घुसने देते थे, इवन उन्हें विलेज में जो वेल होते थे उनसे पानी लेना भी उनके लिए अलाउड नहीं था, और जो टेम्पल्स होते थे उनमें भी उनकी एंट्री को बैन किया गया था, उनमें भी यानी कि टेम्पल्स में भी उनका जाना मना था। Their children could not sit next to children of other caste in school. जो अनटचेबल्स थे उनके बच्चे भी जब स्कूल में पढ़ने जाते थे तो उन्हें बाकी बच्चों के साथ नहीं बैठाया जाता था जो कि अपर कास्ट वाले होते थे, उन्हें उनसे अलग बिठाया जाता था। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, ये जो दो बच्चे आपको दिख रहे हैं शेडो में, ये अनटचेबल्स के बच्चों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पर।
Thus upper caste acted in ways which did not give the so-called untouchables the same rights as they enjoyed. तो जो अनटचेबल्स थे, जो अछूत थे, उन लोगों के साथ अपर कास्ट वालों ने क्या किया, उन्हें वो सारी सुविधाएं या वो सारे राइट्स नहीं दिए गए जो कि वो खुद इंजॉय करते थे। तो इस तरीके से कास्ट सिस्टम की वजह से जिन लोगों को अछूत माना गया, जिन लोगों को लोअर कास्ट का माना गया, उन लोगों के साथ बहुत सारे डिस्क्रिमिनेशन किए गए, उनको इक्वल राइट्स नहीं दिए गए जो कि बाकी अपर कास्ट वालों को दिए गए थे। आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है दलित, पहले उसे समझते हैं कि दलित किसे कहा जाता है और इसका मीनिंग क्या होता है। Dalit is a term that people belonging to so called lower caste use to address themselves. तो ये जो दलित वर्ड है ये लोअर कास्ट के लोग खुद को एड्रेस करने के लिए यूज़ करते हैं, जिन्हें नीची जाति का बोला गया था या जिन्हें नीची जाति में प्लेस किया गया था सोसाइटी में, अब वो खुद को दलित कहकर दूसरों से परिचय करवाते हैं। They prefer this word to untouchable. वो अब अनटचेबल वर्ड की जगह दलित वर्ड को ज़्यादा प्रेफर करते हैं या फिर दलित वर्ड को ही प्रेफर करते हैं, उन्हें दलित कहा जाए, अनटचेबल यानी कि अछूत ना कहा जाए। Dalit means those who have been broken. Dalit का मतलब है वो लोग जिन्हें दबा कर रखा गया हो समाज में। This word according to Dalits shows how social prejudices and discrimination have broken the Dalit people. तो दलित लोगों के अकॉर्डिंग ये जो वर्ड है दलित, ये दर्शाता है कि किस तरीके से सोशल प्रेजुडिसेस और डिस्क्रिमिनेशन के चलते उन्हें दबाकर रखा गया और उनके साथ बहुत सारी एट्रोसिटीज़ की गई। The government refers to this group of people as scheduled caste. Government of India जो है, जो सरकार है इंडिया की, वो इस ग्रुप के लोगों को शेड्यूल कास्ट की कैटेगरी में रखते हैं। अब इन्हें ना तो अनटचेबल्स बोला जाता है, ये भी इलीगल है, और दलित वर्ड भी हटा दिया गया है, दलित वर्ड यूज़ नहीं किया जाता है। हाँ, कुछ ऐसे लोग हैं जो अभी भी दलित वर्ड का यूज़ करते हैं, but according to Indian constitution और इंडिया के जो लॉज हैं वो इस वर्ड को यूज़ करने से हमें मना करते हैं, हम इस वर्ड को यूज़ नहीं कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर इंडिया की उस फेमस पर्सनालिटी के बारे में पढ़ेंगे जिनके बारे में अभी हमने थोड़ी देर पहले इस चैप्टर में बात की थी कि किस तरीके से हमारे इंडिया की एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी ने डिस्क्रिमिनेशंस को फेस किया।
और उनका नाम है doctor Bhimrao Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar one of the greatest leaders में से एक रहे हैं इंडिया के, और कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशंस इन्होंने काफ़ी फेस किए हैं अपनी लाइफ में, क्योंकि ये भी एक दलित जाति से बिलोंग करते थे, जिसकी वजह से इन्हें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा। Doctor Bhimrao Ambedkar, one of the greatest leaders of India, shares his first experience of caste based discrimination which took place in nineteen zero one when he was just nine years old. तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो कि इंडिया के ग्रेटेस्ट लीडर्स में से एक रहे हैं, वो अपना फर्स्ट एक्सपीरियंस शेयर करते हुए बताते हैं कि उन्होंने नाइनटीन ज़ीरो वन में, जब वो सिर्फ नाइन इयर्स के थे, अपनी लाइफ का पहला कास्ट बेस्ड discrimination फेस किया था। He had gone with his brothers and cousins to meet his father in Koregaon, which is now in Maharashtra. Doctor Ambedkar अपने भाइयों और कजिन्स के साथ अपने फादर से मिलने कोरेगांव जा रहे थे, जो कि अब महाराष्ट्र में है। तब उन्होंने इस कास्ट बेस्ड discrimination को फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस किया। तो वो एक स्टोरी के ज़रिए हमें ये बताते हैं कि कब और कैसे इन्होंने इस कास्ट बेस्ड discrimination को फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस किया था। तो वो इस स्टोरी को बताते हुए कहते हैं, long did we wait but no one turned up. हमने बहुत समय तक वेट किया लेकिन कोई नहीं आया। तो ये वेट कहाँ कर रहे थे? ये कि स्टेशन पर वेट कर रहे थे कोरेगांव जाने के लिए। An hour elapsed and the station master came to inquire. एक घंटा बीत चुका था, तब स्टेशन के जो स्टेशन मास्टर थे वो उनसे पूछने आते हैं। He asked us for our tickets. उन्होंने हमसे टिकट्स के लिए पूछा। We showed them to him. तो हमने अपनी टिकट्स उन्हें दिखा दी। He asked us why we tarried. उन्होंने हमसे पूछा कि हम यहाँ पर क्यों रुके हुए हैं। We told him that we were bound for Koregaon and that we were waiting for father or his servant to come, but that neither had turned up and that we did not know how to reach Koregaon. तो अंबेडकर जी बोलते हैं, हमने उन्हें बताया स्टेशन मास्टर को कि हमें कोरेगांव जाना है और हम यहाँ पर अपने फादर या फिर उनके किसी सर्वेंट का वेट कर रहे हैं कि कोई यहाँ पर आए और हमें रिसीव करे, और हमें कोरेगांव कैसे जाना है यहाँ से ये हमें नहीं पता है। We were well dressed children. हमने बहुत अच्छे कपड़े पहने हुए थे। From our dress or talk no one could make out that we were children of the untouchables. हमारे कपड़ों से और हमारी बोलचाल से कोई भी ये अंदाज़ा नहीं लगा सकता था कि हम अनटचेबल्स के बच्चे हैं, अछूत वर्ग से बिलोंग करने वाले लोगों के बच्चे हैं। Indeed, the station master was quite sure we were Brahmin children and was extremely touched at the plight in which he found us.
स्टेशन मास्टर ने ज़रूर यही समझा कि हम ब्राह्मण बच्चे हैं, ब्राह्मणों के बच्चे हैं, और इसकी वजह से उसे हमारी परेशानी को देखकर काफ़ी दुख हुआ और वो भी काफ़ी परेशान हुए। As is usual among the Hindus, the station master asked us who we were. जैसा कि हिंदुओं में अक्सर होता ही है या कॉमन है कि पूछ लिया जाता है कि आप कौन हो, तो उनसे भी ऐसा ही पूछा गया डॉक्टर अंबेडकर से। Without a moment's thought, I blurted out that we were Mahars. Ambedkar ji बोलते हैं कि मैंने बिना एक पल गवाए ये बोल दिया जल्दी से कि हम महार हैं। तो महार कौन थे उस टाइम पर? Mahar is one of the communities which were treated as untouchables in Bombay Presidency. तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी के अंदर महार जो कम्युनिटी थी उसको अनटचेबल माना जाता था, यानी कि अछूत माना जाता था उस कम्युनिटी के लोगों को। He was stunned. तो जैसे ही अंबेडकर जी बोलते हैं कि हम महार जाति से बिलोंग करते हैं, जो स्टेशन मास्टर हैं वो एकदम स्टन हो जाते हैं, भौचक्के रह जाते हैं। His face underwent a sudden change, और उनके जो हाव भाव हैं उनके फेस पर वो एकदम चेंज होने लगते हैं। We could see that he was overpowered by a strange feeling of repulsion. हम ये आसानी से देख सकते थे कि किस तरीके से हमारी जाति के बारे में बताने पर जो स्टेशन मास्टर हैं उनके जो भाव थे हमारे प्रति, उनकी फीलिंग्स जो थी वो बिल्कुल चेंज हो गई। वो उनकी फीलिंग्स घृणा वाली फीलिंग्स में कन्वर्ट होने लगी, यानी कि घृणा के भाव आने लगे उनके चेहरे पर और उनके हाव भावों में, जैसे ही हमने उनको अपनी जाति के बारे में बताया। As soon as he heard my reply, he went away to his room and we stood where we were. जैसे ही उन्होंने मेरा रिप्लाई सुना तो वो अपने कमरे में चले गए मेरा रिप्लाई सुनते ही, और हम जहाँ पर थे वहीं पर खड़े रह गए। Fifteen to twenty minutes elapsed, the sun was almost setting. पंद्रह से बीस मिनट जा चुके थे और जो सन था वो छिपने की स्थिति में आ चुका था, यानी कि सनसेट का टाइम हो चुका था almost. Our father had not turned up nor had he sent his servant, and now the station master had also left us. ना तो हमारे फादर हमें लेने आए, ना ही उनका कोई भी सर्वेंट आया, और जो स्टेशन मास्टर थे वो भी हमें छोड़कर जा चुके थे। We were quite bewildered and the joy and happiness which we felt at the beginning of the journey gave away to a feeling of extreme sadness. Ambedkar ji आगे बताते हैं कि हम काफ़ी घबराए हुए थे और जिस जॉय और हैप्पीनेस के साथ हमने अपनी जर्नी को स्टार्ट किया था, अब उस जॉय और हैप्पीनेस की जगह हमारी सैडनेस ने ले ली थी, यानी कि हम जिस उत्साह और खुशी के साथ इस यात्रा पर निकले थे, अब वो खुशी और उत्साह नहीं रहा, बल्कि अब हम काफ़ी उदास हो चुके थे।
After half an hour the station master returned and asked us what we propose to do. आधे घंटे के बाद स्टेशन मास्टर वापस आते हैं उनके पास और उनसे पूछते हैं कि अब आप क्या करने की सोच रहे हैं। We said that if we could get a bullock cart on hire we would go to Koregaon and if it was not very far we would like to start straight away. हमने कहा कि अगर हमें किराए पर बैलगाड़ी मिल जाए तो हम कोरेगांव जा सकते हैं और अगर कोरेगांव यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं हो तो हम अभी अपनी यात्रा शुरू करना चाहेंगे। There were many bullock cart plying for hire. वहाँ पर बहुत सारी जो बुलॉक कार्ट्स थी, बैलगाड़ियाँ थी, किराए पर चल रही थी। But my reply to the station master that we were Mahars had gone round among the cartmen and not one of them was prepared to suffer being polluted and to demean himself carrying passengers of the untouchable classes. लेकिन मैंने जो रिप्लाई किया था स्टेशन मास्टर को कि हम महार हैं, इस बात का पता वहाँ के सारे कार्टमैन यानी कि बैलगाड़ी वालों को चल चुका था। इसलिए वहाँ के जो भी बैलगाड़ी वाले थे उनमें से कोई भी हमें अपने साथ अपनी बैलगाड़ी में कोरेगांव तक ले जाने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि वो अछूत जाति के बच्चों को अपनी बैलगाड़ी में अपने साथ ले जाकर खुद को पल्यूटेड और डिमीन नहीं करना चाहते थे, यानी कि खुद को इम्प्योर नहीं करना चाहते थे। We were prepared to pay double the fare but we found that money did not work. हम डबल किराया देने के लिए भी तैयार थे, लेकिन हमने ये एहसास किया कि पैसे से भी बात नहीं बन सकती थी। The station master who was negotiating on our behalf stood silent, not knowing what to do. Station master जो कि हमारे बिहाफ पर गाड़ी वालों से निगोशिएट कर रहे थे, मोल तोल कर रहे थे, चुपचाप खड़े हो गए। समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। Imagine how difficult it would be if people could not move easily from one place to the other. How insulting and hurtful it is to have people move away, refuse to touch you or allow you to drink water from the same source as they do. Imagine कीजिए ये कितना डिफ़िकल्ट होता है कि लोगों को जब एक जगह से दूसरी जगह आसानी से मूव भी ना करने दिया जाए, एक जगह से दूसरी जगह तक ना जाने दिया जाए। ये कितना इंसल्टिंग होता है और हर्टफुल होता है जब लोग आपसे दूर दूर रहें, आपको छूने से भी मना करें और आपको किसी एक पर्टिकुलर जगह से पानी पीने से भी रोक दिया जाए, यानी कि जहाँ से अपर कास्ट वाले लोग पानी पीते हैं वहाँ से लोअर कास्ट वाले लोगों को पानी ना पीने दिया जाए।
This small incident shows how a people task of going from one place to another in a cart was not available to the children even though they could pay the money. तो ये जो छोटा सा इंसिडेंट है ये हमें दिखाता है कि किस तरह एक सिंपल सा टास्क था कि एक जगह से दूसरी जगह जाना था बुलोक कार्ट में उन बच्चों को, यानी कि अंबेडकर जी और उनके भाई और कजिन्स को। इवन उनके पास पैसा था, वो पैसा दे सकते थे, लेकिन क्योंकि वो अनटचेबल कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, अछूत वर्ग से बिलोंग करते थे, इसलिए उनको इतना छोटा सा काम भी करने में कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। All the cart man at the station refuse to take the children. सभी लोगों ने बच्चों को आ, अपनी बुलॉक कार्ट में, अपनी बैलगाड़ी में ले जाने से मना कर दिया। They acted in a discriminatory manner, और उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन भरा जो व्यवहार था वो बच्चों के साथ किया, भेदभाव भरा व्यवहार बच्चों के साथ किया। So clearly, as this story shows us, caste-based discrimination is not only limited to preventing Dalits from undertaking certain economic activities, but it also denies them the respect and dignity given to others. So इस स्टोरी से क्लियर हो जाता है कि किस तरीके से कास्ट बेस्ड discrimination जो होता है वो दलितों को न सिर्फ certain type of economic activities को करने से रोकता है, इवन जो रिस्पेक्ट, जो आदर, जो सम्मान दूसरों को मिलता है वो आदर और सम्मान भी इन लोगों को नहीं मिल पाता है। आगे बढ़ने से पहले हमें अंबेडकर जी के बारे में कुछ इम्पॉर्टेंट बातों को और जानना ज़रूरी है जो कि इस बॉक्स में दी गई है। Doctor Bhimrao Ambedkar is considered the father of the Constitution. तो हमें पता है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है and is also the best known leader of the Dalits, और इन्हें बेस्ट नोन लीडर्स में से एक माना जाता है दलितों के। दलितों के बहुत फेमस, बहुत रिनाउंड लीडर रहे हैं doctor Bhimrao Ambedkar. Doctor Ambedkar fought for the rights of the Dalit community. Doctor Ambedkar ने दलित कम्युनिटी के राइट्स को लेकर काफ़ी सारी काम किए हैं, काफ़ी सारी लड़ाइयाँ भी लड़ी हैं। He was born into the Mahar caste which was considered untouchable. तो उनका जन्म महार जाति में हुआ था जिसे अनटचेबल माना जाता था। The Mahars were poor Owned no land and children born to them also had to do, do the work their parents did. तो जो महार जाति के लोग होते थे वो गरीब होते थे और उनके जो बच्चे थे उनको वही काम करना था होता था जो कि उनके पेरेंट्स कर रहे हैं। They lived in spaces outside the main village and were not allowed into the village. वो गांव के बाहर वाली जगह पर रहते थे, यानी कि गांव में उनका आना मना था और वो जो उनके घर होते थे वो भी गांव से बाहर होते थे। Doctor Ambedkar was the first person from his caste who completed his college education and went to England to become a lawyer. तो डॉक्टर अंबेडकर अपनी जाति के पहले ऐसे इंसान थे जिन्होंने अपना कॉलेज का एजुकेशन कंप्लीट किया और वो पढ़ने के लिए इंग्लैंड गए और वहाँ पर जाकर वो लॉयर बने। He encouraged Dalits to send their children to school and college. तो जब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर लॉयर बनकर इंडिया वापस आए तो उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जो दलित हैं वो अपने बच्चों को स्कूल और कॉलेज भेजें पढ़ने के लिए। He also urged Dalits to take on different kind of government jobs in order to move out of the caste system. Doctor Ambedkar ने दलितों से कहा कि वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की गवर्नमेंट जॉब्स में आए जिससे कि वो इस कास्ट सिस्टम से बाहर आ सकते थे, क्योंकि जैसे ही वो गवर्नमेंट जॉब्स में आएंगे तो वो आ, हमारी जो मेन स्ट्रीम है उसका हिस्सा बन सकेंगे और ये जो कास्ट बेस्ड discrimination होता है उनके साथ उसमें कमी आना शुरू हो जाएगी और उनकी जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं वो भी काफ़ी हद तक सुधरने लगेंगी। He led many efforts of Dalit to gain entry into temples. उन्होंने काफ़ी सारे ऐसे एफर्ट्स किए जिससे कि दलितों को मंदिरों में एंट्री मिल सके, क्योंकि दलितों का मंदिरों में जाना भी बैन था। Later in life he converted to Buddhism in his search for a religion that treated all members equally. तो लाइफ में आगे चलकर डॉक्टर अंबेडकर ने बुद्धिज़्म को अपनाया क्योंकि वो एक ऐसे रिलीजन की तलाश में थे जो कि अपने सभी मेंबर्स को इक्वली ट्रीट करता हो। Doctor Ambedkar believed that Dalit must fight the caste system and work towards a society based on respect not just for a few but for all person. तो डॉक्टर अंबेडकर ये मानते थे, उनका ऐसा विश्वास था कि दलित जो हैं उनको कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट लड़ना चाहिए और एक ऐसी सोसाइटी की तरफ बढ़ना चाहिए, एक ऐसी सोसाइटी के लिए एक ऐसे समाज बनाने की तरफ काम करना चाहिए जिसमें सबकी इज्जत की जाए, ना कि सिर्फ कुछ लोगों की। तो ये थी कुछ बातें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में, जिन्होंने कास्ट बेस्ड सिस्टम के चलते काफ़ी सारे डिस्क्रिमिनेशंस को फेस किया और उन्होंने इस कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को हटाने के लिए भी काफ़ी सारे काम किए। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, स्ट्राइविंग फॉर इक्वालिटी, समानता के लिए संघर्ष। The struggle for freedom from British rule also included within it the struggle of large groups of people who not only fought against the British but also fought to be treated more equally. तो जब फ्रीडम के लिए स्ट्रगल चल रहा था, ब्रिटिश रूल से आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे थे लोग इंडिया में, उस टाइम पर एक ऐसा ग्रुप भी था लोगों का जो ना कि सिर्फ ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट लड़ाई लड़ाई लड़ रहे थे, इवन खुद के लिए समानता के व्यवहार को पाने के लिए भी वो लड़ाई लड़ रहे थे, यानी कि उनके साथ समानता का व्यवहार किया जाए इसके लिए भी वो संघर्ष कर रहे थे। Dalit women, tribals and peasants fought against the inequalities they experienced in their lives. तो ये जो ग्रुप ऑफ पीपल था इसमें कौन कौन लोग थे? इसमें दलित थे, महिलाएं थी, ट्राइबल थे, पीजेंट्स थे, जो कि उन इक्वालिटीज़ के लिए भी संघर्ष कर रहे थे जो कि उन्होंने एक्सपीरियंस की थी, यानी कि उनके साथ समानता का व्यवहार नहीं किया जाता था, उनको बहुत सारे राइट्स नहीं दिए गए थे, जिसके लिए वो संघर्ष कर रहे थे फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पर। As pointed out earlier, many Dalits organized themselves to gain entry into temples. तो जैसे कि इस चैप्टर में पहले भी पॉइंट आउट किया गया कि किस तरीके से दलितों ने संगठित होकर मंदिरों में प्रवेश पाने के लिए संघर्ष किया। Women demanded that they should have as much a right to education as men did. और महिलाओं ने इस बात के लिए संघर्ष किया कि उन्हें भी एजुकेशन प्राप्त करने का उतना ही हक मिले जितना कि पुरुषों के पास है। Peasants and tribals fought to release themselves from the grasp of the moneylender and the high interest they were charged. Peasants और ट्राइबल्स ने इसके लिए संघर्ष किया कि उन्हें मनी लैंडर से छुटकारा मिले और जो हाई इंटरेस्ट रेट वो पे करते हैं उससे छुटकारा मिले, यानी कि उस टाइम के जो मनी लैंडर यानी ज़मींदार हुआ करते थे वो पीजेंट्स पर और ट्राइबल्स पर काफ़ी सारी एट्रोसिटीज़ किया करते थे। पीजेंट्स और ट्राइबल्स को ज़मींदारों की वजह से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी और अगर वो ज़मींदारों से कुछ कर्ज़ा ले रहे हैं तो उसके लिए उन्हें बहुत ज़्यादा हाई इंटरेस्ट पे करना होता था, बहुत ज़्यादा ब्याज दर देनी पड़ती थी। तो फ्रीडम मूवमेंट के टाइम पर ना सिर्फ ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट स्ट्रगल किया जा रहा था, इवन इक्वालिटी के लिए भी स्ट्रगल किया जा रहा था।
When India became a nation in nineteen forty-seven, our leaders too were concerned about the different kinds of inequalities that existed. nineteen forty-seven में जब इंडिया एक नेशन बना तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इनइक्वालिटीज़ एग्जिस्ट करती थी और जो हमारे लीडर थे वो इन डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इनइक्वालिटीज़ को लेके काफ़ी कंसर्न भी थे। Those who wrote the Constitution of India, a document that laid out the rules by which the nation would function, were aware of the ways in which discrimination had been practiced in our society and how people had struggled against this. तो जिन लीडर्स ने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा वो इस बात से बहुत अच्छे से अवेयर थे कि किस तरीके से हमारे समाज में डिस्क्रिमिनेशन को प्रैक्टिस किया जाता है, यानी कि भेदभाव किया जाता है, और लोगों ने इसके लिए यानी इस डिस्क्रिमिनेशन से छुटकारा पाने के लिए, भेदभाव से छुटकारा पाने के लिए कितना संघर्ष किया है। Many leaders of these struggles such as Doctor Ambedkar had also fought for the rights of the Dalits. बहुत सारे लीडर्स जिसमें से एक हमारे डॉक्टर अंबेडकर है, उन्होंने दलितों के राइट्स को लेके काफ़ी सारे संघर्ष किए, बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी। आगे बढ़ने से पहले हम कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जान लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। तो यहाँ पर एक छोटी सी डेफिनेशन दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। A document that laid out the rules by which the nation would function. एक ऐसा डॉक्यूमेंट जिसमें वो सारे रूल्स लिखे गए हों जिससे कि एक नेशन फंक्शन करेगा, एक नेशन के सारे कार्य किए जाएंगे, तो उसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। बढ़ते हैं अब आगे अपने चैप्टर की तरफ। So these leaders set out a vision and goals in the constitution to ensure that all the people of India were considered equal. जो हमारे लीडर्स थे वो बहुत अच्छे से जानते थे कि किस तरीके से हमारी सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन को प्रैक्टिस किया जाता है। इसे ख़त्म करने के लिए और लोगों को डिस्क्रिमिनेशन से बचाने के लिए हमारे लीडर्स ने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एक ऐसा विजन रखा, ऐसे गोल्स को अपनाया जिससे कि इंडिया के सभी लोगों को इक्वालिटी इंश्योर की जा सके, उन्हें इक्वल कंसीडर किया जा सके। इंडिया के किसी भी सिटीज़न को Inequality को फेस ना करना पड़े और किसी भी तरीके का कोई डिस्क्रिमिनेशन ना फेस करना पड़े। This equality of all person is seen as a key value that unites us all as Indians. तो ये जो इक्वालिटी है, ये जो समानता है, इसको एक ऐसी की वैल्यू की तरह माना गया, एक ऐसे अहम मूल्य की तरह माना गया जो हम सभी को एक भारतीय के रूप में जोड़ती है। Everyone has equal rights and opportunity. सभी के पास इक्वल राइट्स और अपॉर्चुनिटीज़ हैं। Untouchability is seen as crime and has been legally abolished by law. और जो अनटचेबिलिटी है, जिसे हम छुआछूत कहते हैं, अस्पृश्यता कहते हैं, उसे अब एक अपराध माना जाता है और इसे लीगली अबॉलिश्ड कर दिया गया है, इसे हटा दिया गया है by the law. People are free to choose the kind of work they wish to do. अब लोग फ्री हैं कोई भी ऐसा काम करने के लिए जो कि वो करना चाहते हैं और जो इलीगल ना हो, लीगली करेक्ट हो। Government jobs are open to all people. जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं वो सभी के लिए ओपन हैं। अब चाहे आप किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो, आप सभी गवर्नमेंट जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। In addition, the Constitution also placed responsibility on the government to take specific steps to realize this right to equality for poor and other such marginalized communities. इनके अलावा हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने हमारी गवर्नमेंट पर एक इम्पॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली थी कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो गरीबों और मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ के लोगों को इस समानता के अधिकार के फ़ायदे दिलवाने के लिए कुछ स्पेसिफिक स्टेप्स ले सकती है। जैसे कि काफ़ी सारे ऐसे कम्युनिटीज़ हैं इंडिया में जो कि अभी भी इंडिया की मेन स्ट्रीम का पार्ट नहीं बन सकी हैं और बहुत सारे ऐसे गरीब लोग हैं जिन्हें समानता के अधिकार के बहुत सारे फ़ायदे नहीं मिल पाते हैं। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट पे डाली गई कि इन सभी को समानता के अधिकार के फ़ायदे मिल सकें, इसके लिए आप कुछ स्टेप्स ले सकते हैं, उनके लिए कुछ स्पेशल प्रोग्राम्स भी बना सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए देखा जाए तो जो गरीब फैमिली हैं, जो बिलो पावर्टी लाइन होती हैं, या कुछ ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनकी इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत अच्छी नहीं है, उनके लिए गवर्नमेंट ने राशन कार्ड की फैसिलिटी अवेलेबल करवा रखी है। और काफ़ी सारे ऐसे ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं और काफ़ी सारे ऐसी मार्जिनलाइज सेक्शन के लोग हैं, स्टेप्स ले सकते हैं, उनके लिए कुछ स्पेशल प्रोग्राम्स भी बना सकते हैं। एज एन एग्जांपल अगर हम देखें तो गवर्नमेंट ने राशन कार्ड प्रोवाइड किए हैं उन लोगों को जो कि गरीब हैं, जिससे कि उन्हें सस्ते दामों पर अनाज मिल सके और जो एक बेसिक नीड होती है लोगों की फूड, वो उन्हें इजीली प्रोवाइड किया जा सके। और भी बहुत सारी स्कीम गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाती हैं। हेल्थ सेक्टर में काफ़ी सारी स्कीम चलाई गई हैं, जैसे कि हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा सके उन लोगों के लिए जो कि हेल्थ फैसिलिटीज़ अवेल नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत अच्छी नहीं होती हैं। या फिर एजुकेशन में अगर देखा जाए तो एजुकेशन में भी बच्चों को जो कि मार्जिनलाइज सेक्शन से आते हैं या गरीब फैमिलीज से आते हैं तो उनके लिए काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा सक जाती हैं, उनको फ्री एजुकेशन दी जाती है, उनको स्कॉलरशिप्स भी दी जाती हैं। हालांकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी की बात की गई है, लेकिन क्योंकि जो गरीब हैं हमारी सोसाइटी में या जो मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ से बिलोंग करते हैं लोग, उन्हें अपनी सोसाइटी की मेन स्ट्रीम में लाने के लिए, अपने नेशन की मेन स्ट्रीम में लाने के लिए गवर्नमेंट उनके लिए कुछ स्पेसिफिक स्टेप्स ले सकती है। ऐसा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है। The writers of the Constitution also said that respect for diversity was a significant element in ensuring equality. Indian Constitution के राइटर्स ने ये भी कहा कि इक्वालिटी को इंश्योर करने के लिए डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करना एक सिग्निफिकेंट एलिमेंट है। इसे हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर हमें अपनी सोसाइटी में इक्वालिटी को इंश्योर करना है, समानता को सुनिश्चित करना है हमारे नेशन में, हमारी आ, समाज में, तो हमें डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करना चाहिए। हम जानते हैं कि जो हमारा नेशन है वो बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी वाली कंट्री है एक, और हमारे यहाँ जितने भी लोग रहते हैं वो बहुत सारे रिलीजन को फॉलो करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की लैंग्वेजेस बोलते हैं, उनकी जो ड्रेस सेंस है वो भी अलग है। अगर हम इन सभी को एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ नहीं देखते हैं, इनको अपनाते नहीं हैं, इन सभी डाइवर्सिटीज़ को जो कि हमारे नेशन में हैं, तो हम कभी भी समानता का जो बेसिक नीड है एक सोसाइटी की, कि हर सोसाइटी में सभी को इक्वल राइट्स होने चाहिए, सभी को फ्रीडम होनी चाहिए, इन सभी बातों को हम अपनी सोसाइटी के अंदर लागू नहीं कर सकेंगे। और हमारी सोसाइटी में बहुत सारे लोगों को बहुत सारे तरीके की इनइक्वालिटीज़ को फेस करते रहना पड़ेगा और डिस्क्रिमिनेशंस को फेस करते रहना पड़ेगा। They felt that people must have the freedom to follow their religion, speak their language, celebrate their festivals and express themselves freely. हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के राइटर्स ये महसूस करते थे और ये मानते थे कि सभी लोगों को ये फ्रीडम होनी चाहिए कि वो अपने रिलीजन को फॉलो करें, अपनी लैंग्वेज को बोल सकें, अपने फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट कर सकें और फ्रीली अपने आप को भी एक्सप्रेस कर सकें। They said that no one language, religion or festival should become compulsory for all to follow. उन्होंने कहा कि किसी भी एक लैंग्वेज, रिलीजन या फेस्टिवल को सभी लोगों को फॉलो करना पड़े, ये कंपलसरी नहीं होना चाहिए।
They said that the government must treat all religions equally. उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट को सभी रिलीजन्स को इक्वली ट्रीट करना चाहिए, इक्वल समझना चाहिए। Therefore, India became a secular country where people of different religions and faiths have the freedom to practice and follow their religion without any fear of discrimination. तो इसलिए इंडिया एक सेक्युलर कंट्री है, एक धर्मनिरपेक्ष देश है जहां सभी धर्म के लोग बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के डर के अपने धर्म को, अपने रिलीजन को फॉलो करते हैं। This is seen as an important element of our unity that we all live together and respect one other. तो इसे हमारी यूनिटी का, हमारी एकता का एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट की तरह देखा जाता है कि हम इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे की इज्जत करते हैं। Though these ideals are enshrined in our constitution, this chapter points out that inequalities exist even today. तो हमारे ये जो आइडियल्स हैं, ये जो विचार हैं, हमारे संविधान पर इन पर जोर दिया गया है, पर ये जो लेसन है इसमें इस बात को भी उठाया गया है कि आज भी हमारी सोसाइटी में इनइक्वालिटीज़ एग्जिस्ट करती हैं। Equality is a value that we have to keep striving for and not something which will happen automatically. Equality एक ऐसी वैल्यू है, समानता वह मूल्य है जिसके लिए हमें कॉन्टीन्यूसली स्ट्रगल करना पड़ेगा, निरंतर संघर्ष करते रहना होगा। ये हमें ऑटोमेटिकली नहीं मिल जाएगी। People's struggles and positive actions by the government are necessary to make this a reality for all Indians. Equality सभी इंडियंस की लाइफ की रियलिटी बने, उनकी लाइफ का हिस्सा बने, इसके लिए ज़रूरी है कि लोग स्ट्रगल करें और गवर्नमेंट के द्वारा कुछ पॉजिटिव एक्शंस लिए जाएं, क्योंकि अगर इक्वालिटी को, समानता को सभी इंडियंस की लाइफ की रियलिटी बनाना है, उनकी लाइफ की सच्चाई बनानी है, तो ये ज़रूरी है कि जहाँ पर भी लोगों को लगे कि उनके साथ इनजस्टिस हो रहा है या फिर उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो वो उसके लिए स्ट्रगल करें, उसके लिए आवाज़ उठाएं। और गवर्नमेंट को भी ये ज़रूरी है करना कि जिन लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशंस हो रहा है आज भी सोसाइटी में, वो उनके लिए कुछ पॉजिटिव एक्शंस ले सकें। तो यहाँ पर हमारा आज का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। I tried my level best to make you understand this chapter really well. I hope कि आपको अच्छे से समझ में ज़रूर आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care.